Hello everyone, कैसे हैं आप सब? हमेशा की तरह बोलोगे कि हाँ मैम हम सब अच्छे हैं और अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं, तो बस मुझे यही तो सुनना होता है कि हाँ हम अच्छे हैं और अच्छे से पढ़ाई कर रहे हैं। जो मेन लाइन मुझे सुननी होती है, ठीक है, आपके कमेंट्स में देखनी होती है, इसलिए रोज पूछती हूँ, ठीक है। तो बच्चा लोग, मैं हूँ विजेता, आपकी बायोलॉजी टीचर, और हम यहाँ पे बात कर रहे थे भाई अपने पुष्पी पादपों के शरीर के बारे में, क्योंकि आकृति के बारे में तो आकारिकी के बारे में तो हमने पहले पढ़ लिया है, ठीक है। अब इसके शरीर के बारे में भी जानना बहुत जरूरी है कि भाई जो पुष्पी पादप है उनका शरीर में आखिर क्या-क्या चीजें हैं, कहाँ पे क्या हो रहा है, है ना। चलो फिर इस चैप्टर को आगे बढ़ाते हैं। हम्म, बात करते हैं आज कि हम क्या देखेंगे। तो आज हम बात करेंगे भाई एक बीजपत्री तथा द्विबीजपत्री पादपों के शरीर के बारे में हम बात करेंगे, यानी कि डायकॉट और मोनोकॉट, मोनोकॉट प्लांट्स के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है। इससे पहले देख लेते हैं कि लास्ट क्लास में हमने क्या देखा था। लास्ट क्लास में हमने बोला था भाई कि क्या देखा था, चलो उससे पहले एक चीज जानो हम्म कि हमने ऊतक तंत्र तो पढ़ा था, हमने शुरुआत करी थी ऊतक तंत्र की, ठीक है। ये हमारा क्या था, ऊतक तंत्र था, ठीक है। इस ऊतक तंत्र के अंदर क्या है, इस ऊतक तंत्र के हमने अंदर क्या पढ़ा था, ये ऊतक तंत्र कहाँ कहाँ पाया जाता है, ये पाया जाता है जड़ में, ठीक है, कहाँ तने में पाया जाता है और कहाँ पत्ती में पाया जाता है, है ना। तो कहाँ कहाँ पाया जाता है, ये इस तरीके से पाया जाता है। चलो ठीक है, हमने ये बात कर ली थी। उसके बाद क्या था कि भैया ये कितने प्रकार का है, अगर प्रकार की बात करते हैं, ठीक है, तो सबसे पहले हमने क्या बोला था, ये है बाह्य, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र, ठीक है। सबसे पहले ये आया था जिसके बारे में हमने पढ़ा था, और ये तीनों चीजों में पढ़ा था हमने, जड़ में, तने में और पत्ती में पढ़ा था। फिर हमारे पास आया था भाई भरण ऊतक तंत्र के बारे में हमने बात करी थी, ठीक है। तो भरण तंत्र, भरण ऊतक तंत्र के बारे में जब बात करी थी तो ये भी हमने देख लिया था, है ना। फिर हमने उसके बाद क्या देखा था, संवहन देखा था, संवहन ऊतक तंत्र के बारे में हमने बात कर ली थी, ठीक है, कि भैया यहाँ पे हमने देखा था कि भरण अथवा मौलिक ऊतक तंत्र, ठीक है। हमने क्या बोला था कि सबसे बाहर की जो क्या होती है, लाइन होती है, परत होती है, लेयर होती है, वो क्या होती है, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र होता है। ये जो व्हाइट कलर का बाहर बना हुआ है, ठीक है, ये बोला था हमने। फिर सबसे फिर क्या होती है, ये रेड हो गया, ब्लू हो गया, ग्रीन हो गया, ये तीनों जो पढ़ते हैं, ये तीनों तरीके की क्या है भैया, यहाँ पे जो कोशिकाएं हैं, सेल्स हैं, ये तीनों मिलके क्या बनाती है, भरण ऊतक तंत्र बनाती है। और ये भरण ऊतक तंत्र चाहे बाह्य ऊतक तंत्र या संवहन ऊतक तंत्र, ठीक है, इन सब में जो सबसे बड़ा भाग होता है वो किसका होता है, वो इसी का होता है, भरण ऊतक तंत्र का, ठीक है। ये दो तीन चार परतों से मिलके बना हुआ होता है। यहाँ मैंने क्या कहा था कि कह सकते हैं दो से ज्यादा परतों से मिलके बना हुआ होता है, ठीक है। चलो जी, ये भी क्लियर हो गया है, ठीक। अब हमने क्या बात करी थी कि इसके अंदर एक जगह आती है अंदर जहाँ पे जाइलम और फ्लोएम होती है, तो जाइलम और फ्लोएम दोनों मिलके क्या बनाते हैं, संवहन ऊतक बनाने का काम करते हैं। क्लियर, यहाँ तक हमने ये चीजें देख ली थी। अब भाई, अब अब जैसे कि नाम से ही समझ गए होंगे आप कि हमको एक्चुअली में बात क्या करनी है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, एक पेज जोड़ना पड़ेगा, हम्म, न्यू स्लाइड आ जाओ भाई। इस जो आज का लेक्चर का नाम है एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री के बारे में, तो इसका मतलब कि भाई हम इन्हीं के बारे में कुछ ना कुछ तो बात करने जा रहे हैं, है ना। तो मैं यहाँ लिख देती हूँ कि एक बीजपत्री, ओह, पेन तो हमने सेलेक्ट किया ही नहीं है, हम लिखते हैं यहाँ पर एक बीजपत्री पादप, एक बीज पत्री पादप, ठीक है, और दूसरा क्या है, द्वि बीज पत्री पादप, ठीक है। ये दो चीजें हैं। अब इन दोनों चीजों में क्या है, ये दोनों की दोनों चीजें जो हैं ये क्या है भैया, हमें यहाँ क्या देखना है, इनके शरीर को देखना है। क्या देखना है यहाँ पर, इनके शरीर को देखना है, ठीक है, इन दोनों के। और इनके शरीर में क्या आता है, इनके शरीर में हमारे पास यहाँ पर आते हैं क्या, जड़, तना, ठीक है, और पत्ती, ठीक। सेम यहाँ पर जड़, तना, पत्ती, ठीक है। तो बेसिकली हमने क्या बोला कि हमको क्या देखना है, हमको यही देखना है। इन दोनों में एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री में इनका शरीर देखना है, और शरीर की जब हम बात करेंगे तो भाई जड़, तना और पत्ती तीनों चीजें उसमें आती हैं। क्लियर यहाँ तक है ना, किसी को कोई डाउट तो नहीं है? और डाउट हो तो हमेशा की तरह क्या करना है आपको, Doubtnut करना है। भैया करना तो पड़ेगा क्योंकि हम आपको यहीं पे मिलेंगे, है ना। चलो फिर ठीक है, बात करते हैं आगे। तो यहाँ पर अगर मैं कहूँ कि भाई एक पेड़ है, ठीक है, चलो बना देते हैं, ये जमीन हो गई है ना, और जमीन के नीचे ये क्या हो गई, देखो जड़ें हो गई हैं इसकी, ये जड़ है इसकी, जड़ कह दो, मूल कह दो, ठीक है, ये जड़ हो गई। जड़ के ऊपर क्या है इसका, लो जी ये तना हो गया है, ठीक है, तना हो गया है। अब हम बात कर रहे हैं ऊतक तंत्र की, तो ऊतक तंत्र तो भाई रुको, अच्छा यहाँ पे समझो पहले कि भाई हम क्या कह रहे हैं, जब हमको सबसे पहले यहाँ पर बात करनी है जड़ के बारे में, ठीक है, जड़ के बारे में बात कर रहे हैं क्योंकि हमने यहाँ जड़ बनाई है। तो जो जड़ है अगर इसका ये एक पोर्शन हम काट के लेकर आते हैं, हम्म, काट के लेकर आते हैं तो कैसा दिखाई देगा हमको ये, देखो ये लो भाई, ये इस तरीके से है, है ना। इसका क्या करना है हमको, अनुप्रस्थ काट करना है इसका। क्या करेंगे अपन, इसको यहां से काट देंगे, अनुप्रस्थ काट, अनुप्रस्थ काट करेंगे इसका, ठीक है। जब हम इसका अनुप्रस्थ काट करेंगे तो यहां पर हमको क्या मिलेगा, यहां पर हमको मिलेगा भाई ऊतक तंत्र। ऊतक तंत्र यहाँ पर हमको देखने को मिल जाएगा। यानी कि ऊतक तंत्र, भैया अभी तक हम ऊतक तंत्र की तो बात कर रहे हैं, है ना। तो ये ऊतक तंत्र यहाँ पर हमको देखने को मिल जाएगा, मतलब बाह्य भी होगा, बाह्य त्वचा भी होगी उसमें, ठीक है, उसमें भरण भी होगा और उसमें संवहन भी होगा, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं और देख लो कि भाई यहाँ पर सबसे पहले लाइनें क्या बोलना चाह रही है, कैसे ये हमको याद कर रही हैं। ये हमको बोल रही है भाई, ओहो, कि मूल तने तथा पत्तियों में ऊतक की संरचना का भलीभांति अध्ययन करने के लिए पौधों के इन भागों का परिपक्व अनुप्रस्थ काट का अध्ययन करना चाहिए, ठीक है। किसी भी पौधे को अगर इन सब चीजों के बारे में आपको जानना है, चाहे बाह्य त्वचा है, ठीक है, या फिर उसका भरण ऊतक तंत्र है या संवहन ऊतक तंत्र है, तीनों के बारे में जानने के लिए भाई आपको एक जो मैच्योर यानी कि परिपक्व जो क्या है जड़ है उसको अनुप्रस्थ काट करके देखो। अनुप्रस्थ काट मतलब कि ये है, इसको मैं ऐसे काटूंगी, ऐसे काटूंगी तो मुझे गोल नजर आएगा ये, हम्म गोल नजर आएगा। तो हमको क्या है, इसका अनुप्रस्थ काट जरूर करना चाहिए, क्योंकि वही एक तरीका है जब आप क्या है अच्छे तरीके से इसको समझ सकते हो। क्लियर? चलो आगे बढ़ते हैं। चलो अब थोड़ा सा जान लेते हैं, ठीक है। यहाँ पर चलो मैं एक छोटा सा डायग्राम बनाती हूँ। यहाँ पर बात हम कर रहे हैं द्विबीजपत्री, ठीक है। अच्छा ओहो रुको, इसकी बात कर रहे हैं, ठीक है, इसकी बात कर रहे हैं हम। हाँ, तो यहाँ पर हम क्या बात कर रहे हैं कि भाई द्विबीजपत्री पादपों की मूल यानी कि रूट के बारे में बात कर रहे हैं। मूल बोलो, रूट बोलो, जड़ बोलो, तीनों एक ही है, क्या ही फर्क पड़ता है, है ना। तो इसके बारे में हम बात कर रहे हैं। तो ये क्या है भाई, हम जानते हैं, रुको थोड़ा ऊपर से बनाते हैं वरना ये नीचे आते आते ना सब छोटा हो जाता है। ये यहां से बनाते हैं, ये लो सबसे बाहर की लेयर है ये हमारी, ठीक है। साथ साथ नाम भी लिखते चलो, बेटर रहेगा कि साथ साथ बनाओगे तो साथ साथ समझ में भी आएगा कि अच्छा इसके बाद ये आ रही है। यहाँ मैं बना रही हूँ, आप बातों में मगन हो, मगन हो, बिल्कुल ही बिल्कुल मगन हो, कोई मतलब नहीं है क्या चल रहा है यहाँ पे, है ना, तो भाई कुछ समझ में नहीं आएगा। तो ये क्या है हमारी सबसे बाहर की लेयर कौन क्या कहलाती है, ये बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र, ठीक है, ये कहलाती है। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर अगली कौन सी उठाएं, चलो रेड उठा लेते हैं हम अगली, ठीक है। इसके बाहर इस तरीके से कोशिकाएं पाई जाती हैं, ठीक है, पैरेन्काइमा जो होती है, लो जी पैरेन्काइमा कोशिकाएं हैं। ठीक है, पैरेन्काइमा के बाद क्या है भाई, कॉलेनकाइमा है। दूसरा रंग उठा लेते हैं, ये लो जी, ये आपकी कॉलेनकाइमा आ गई है, ये लो कॉलेनकाइमा है ये आपकी। कोशिश करो कि काम में एकदम सुंदरता आए, ठीक है, मजा आता है फिर डायग्राम देखने में भी। कॉलेनकाइमा के बाद क्या आता है आपका, स्क्लेरेन्काइमा आ जाता है। लो जी, ये स्क्लेरेन्काइमा यहाँ पर आ गया है। ठीक है, ये स्क्लेरेन्काइमा आ गया है। अब क्या होता है, अब यहाँ पर रुको, स्क्लेरेन्काइमा को ना हम ऐसे नहीं बनाते, थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा वरना। ये लो, ये रही स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है, ये रही स्क्लेरेन्काइमा। नाम लिख देते हैं, ये क्या है, पैरेन्काइमा। ठीक है, ये क्या है, कॉलेनकाइमा, कॉलेनकाइमा। ये क्या है, स्क्लेरेन्काइमा। तीनों चीजें आ गई हैं, है ना, ये तीनों चीजें आ गई हैं। चलो ठीक है, अब ये जो तीनों चीजें होती हैं ये मिलके क्या बनाती हैं, ये तीनों मिलके बनाती हैं आपका कैम्बियम, नहीं ये तीनों मिलके बनाती है आपका कॉर्टेक्स। ठीक है, कॉर्टेक्स बना लेते हैं। कॉर्टेक्स में क्या है कि भाई यहाँ पर अलग अलग तरीके की कोशिकाएं हैं जो अलग अलग काम कर रही हैं। ये जो एरिया होता है ये क्या कहलाता है, कॉर्टेक्स कहलाता है। चलो अब कॉर्टेक्स के बाहर क्या होता है, यहाँ पर कौन सा कलर उठाए दिखाने को इसको, चलो ये उठा लेते हैं। हम्म, एक अंतः त्वचा यहाँ पर पाई जाती है इस तरीके से, ठीक है, इस तरीके से होती है। ठीक, अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर ये जो अंतः त्वचा होती है, ठीक है, इसको क्या बोला हमने, अंतः त्वचा है, इसमें क्या होता है, एक नलिकाकार रूपी संरचना पाई जाती है। ठीक है, अलग कलर से दिखा देते हैं, देखो नलिकाकार रूपी संरचना इस तरीके से इसके अंदर पाई जाती है। ज्यादा ही मोटी हो गई है ये, बोलोगे मैम ये तो नाली के बदले नाला बन गया है, पर इसके अंदर ऐसे ही होती है। ठीक है, इसको देख लेना अच्छे से। ठीक है, ये नलिकाकार संरचना पाई जाती है। तो चलो इसका भी नाम लिख देते हैं। ये जो नलिकाकार संरचना होती है इसको हमने क्या बोला, इसको हमने बोला सुबेरिन की पट्टियां। ठीक है, यहाँ पर ये जो नलिकाकार है, ठीक है, इसको हमने क्या बोल दिया है भाई, इसको हमने बोल दिया है जो नलिकाकार रूपी संरचना के अंदर है कि भाई सुबेरिन की पट्टियां हैं, ठीक है, जिन्हें हमने कैस्परी बोला। क्या बोला, जिन्हें हमने कैस्परी, कैस्परिन। ये क्या होती है, बनी हुई होती है सुबेरिन से, ठीक है, सुबेरिन से बनी हुई होती है ये कैस्परिन होती है जो सुबेरिन से बनी हुई होती है। चलो ठीक है, इतना क्लियर यहाँ तक, ठीक है, समझ में आया? इसमें मुझे नहीं लगता समझने में कोई दिक्कत होनी चाहिए, बहुत सिंपल तरीके से देखो, एक एक करके एक एक लाइन समझा रही हूँ, मत बोलना कि समझ में नहीं आया, पिट जाओगे। चलो इसके बाद क्या होता है, ये बनी हुई होती है भाई सुबेरिन से। हम्म, अब कौन सा कलर उठाएं, चलो ब्लू उठा लेते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर बीच में, यहाँ पर ऐसे करके यहाँ पर एक संरचना होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, पिथ बोलते हैं। इसको हमने क्या बोला, पिथ बोला, ठीक है, पिथ बोलो या मज्जा बोलो, पिथ या फिर मज्जा। पिथ इंग्लिश में होता है, मज्जा हिंदी में होता है, ठीक है, तो कोई कंफ्यूजन वाली बात नहीं है। अब क्या होता है यहाँ पर, अब कौन सा कलर उठाते हैं, अब उठाते हैं कि भाई इसके अंदर एक और क्या होती है, पेरिसाइकिल होती है इसके अंदर, इस तरीके से। हम्म, हम्म, हम्म। इसको थोड़ा दूर बनाते हैं वरना फिर फ्लोएम और जाइलम दिखाने में दिक्कत हो जाएगी, है ना। इसको दूर बनाते हैं थोड़ा सा, यहाँ बना देते हैं। चलो ये रही, ये हमारी पेरिसाइकिल, ठीक है। इसको क्या नाम दिया रेड वाली को हमने, पेरिसाइकिल नाम दिया। चलो कहाँ लिखे हैं, तुम भी आ जाओ, पेरिसाइकिल, ये लो। तो पेरिसाइकिल को हम क्या बोलते हैं, परिरंभ, परिरंभ बोलते हैं, यानी कि पेरिसाइकिल, ठीक है। इसको हमने क्या बोला, पेरिसाइकिल बोला। अब बात आती है कि भाई ये जो पिथ है, मज्जा है और जो पेरिसाइकिल है, इनके बीच में क्या आ जाता है। <coughs> सॉरी, तो इनके बीच में क्या आता है, चलो वो भी देख लेते हैं। <coughs> इनके बीच में क्या आता है भाई, यहाँ पर आते हैं जाइलम और फ्लोएम। क्या आते हैं, जाइलम और फ्लोएम आते हैं। तो यहाँ पर कैसे आते हैं जाइलम फ्लोएम, एकांतर तरीके से आते हैं, ठीक है, कि भाई आ, एक, ठीक है, आ, दो, तीन और ये ऐसे चार, ठीक है। ये इस तरीके से एक संरचना ये आ गई है। दूसरी संरचना क्या आती है, देखो दूसरी संरचना की बात करते हैं तो दूसरी संरचना कैसी आ गई, ऐसे करके ये दो संरचनाएं यहाँ पर ऐसे मिली हुई आती हैं। अब बात आती है कि ये संरचनाएं क्या कहलाती हैं, जल्दी बताओ मुझे, कौन बता सकता है कि ये संरचनाएं क्या कहलाती हैं, क्या बोलते हैं। हाँ, यहाँ पर ये जो संवहन ऊतक है ये अरीय रूप से होता है, ठीक है, और दो से चार संख्या में होता है, ठीक है। जल्दी बताओ कि ये क्या कहलाती हैं। ये जो दो तरीके की दिख रही है आपको, एक हरी और नीली, ये क्या कहलाती है।
चलो इसके अंदर नाम लिख देते हैं। हम्म, नाम लिख देते हैं, क्या नाम लिखेंगे इसका? ये हो गया, क्या हो गया अपना कलर दूसरा लेते हैं, यही सेम कलर उठा लेते हैं, आ, ब्लू वाला। चलो ये क्या है हमारा? पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा और पैरेन्काइमा, जो ब्लू है। अब ग्रीन की बारी आती है, फिर भी चलो इसको लिख देते हैं यहाँ पे कि ताकि आपको कंफ्यूजन ना हो बिल्कुल। अरे पैरेन्काइमा नहीं, फ्लोएम, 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 हम फ्लोएम की बात कर रहे हैं यहाँ पर। ये है आपका फ्लोएम, और ये जो ग्रीन वाला है ये क्या है आपका? जाइलम। पी से पैरेन्काइमा, पी से फ्लोएम, ओह दिमाग खराब हो गया इसके लिए तो, है ना। तो चलो अब ग्रीन वाला क्या है हमारा? जाइलम। तो यहाँ पे हम एक्स लिख देते हैं, ये लो, ये जाइलम हो गया, ठीक है। अब जाइलम और फ्लोएम मिलके क्या बनाते हैं? संवहन ऊतक बनाते हैं, हम जानते हैं ये चीज, ठीक है। तो यहाँ पर संवहन ऊतक में क्या सीन है भाई, क्या बोला मैंने? चलो अगर मैं संवहन ऊतक की बात करती हूँ, ये दोनों मिलके क्या बना रहे हैं? संवहन ऊतक, ठीक है। संवहन ऊतक बना रहे हैं जो संख्या में दो सौ, दो सौ से नहीं, दो से चार, दो से चार होते हैं संख्या में, ठीक है। संख्या में क्या है? दो से चार है ये, ठीक है। और ये क्या है? ये, ये अरीय रूप में मौजूद होते हैं, अरीय रूप में, अरीय रूप में मतलब हम कह सकते हैं कि भाई जाइलम है, फिर फ्लोएम है, फिर जाइलम है, फिर फ्लोएम है, इस तरीके से, ठीक है। बिल्कुल इसी तरीके से ना, phloem xylem, phloem xylem, phloem xylem, phloem xylem, ऐसे बिल्कुल इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं रखना है, अच्छे से समझना है चीजों को। बहुत मेहनत लगती है ऐसे बना के समझाने में भाई, तो बिल्कुल क्या कहते हैं उसको, डिसअपॉइंट मत करना मुझे कि समझ में नहीं आया, ठीक है। इतने प्यार से, इतने अच्छे से एक एक चीज बना के देखो समझाया जा रहा है यहाँ पे, तो इसको समझना, हम्म, ठीक है। चलो इसको ऐसे कर लिया हमने, है ना। अब क्या बात करनी है भाई हमको कि यहाँ पे, अच्छा ये जो पट्टियां हैं कैस्परी की, इन पट्टियों का काम क्या है ये बताओ मुझे। इन पट्टियों का काम क्या है? जो कैस्परी की, कहाँ गई कैस्परी, कैस्परी की जो पट्टियां हैं, इन पट्टियों का नाम क्या है? हम्म, बताओ, कौन बताएगा, जल्दी जल्दी बताओ, कैस्परी की पट्टियों का नाम क्या है? हाँ, कौन बता सकता है, बताओ जल्दी से। अच्छा यहाँ पे एक चीज और छूट गई है भाई, वो भी देख लो कि इनके बीच में हमने क्या बोला, इनके बीच में क्या होता है, कैम्बियम होता है। हम कैम्बियम दिखाना तो भूल ही गए, इनके बीच में कैम्बियम होता है, और कैम्बियम का क्या काम होता है, कहाँ लिखे कैम्बियम आपको हम, यहाँ लिख, नहीं यहाँ नहीं लिखते, यहाँ पे जगह कम है, कैम्बियम को कहाँ लिखा जाए, कहाँ लिखा जाए, चलो यहाँ आ जाओ तुम, कैम्बियम, ठीक है। कैम्बियम का काम क्या होता है भाई, जो द्वितीयक वृद्धि होती है ये कैम्बियम ये काम करता है, द्वितीयक वृद्धि का काम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है कि भाई मैंने आपसे पूछा था कि कैस्परी की जो पट्टियां हैं तो इसका काम क्या है, कैस्परी की पट्टियों का। तो भाई इसका काम क्या है कि जो जाइलम फ्लोएम है, ठीक है, यहाँ पर जो क्या हो रहा है, यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ जो, यहाँ से जो जल का होने वाला क्या है, जो जल का होने वाली हानि है, ठीक है, तो उसको क्या करता है, ये रोकता है, ठीक है, कि जाइलम फ्लोएम तो यहाँ पर है, ठीक है, यहाँ से जो जल की होने वाली हानि है उसको रोकने का काम किसका है, इसी कैस्परी पट्टियों का है, ठीक है, कैस्परी पट्टियों का काम है। तो यहाँ तक मुझे लगता है कि किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब देखो ये लाइन हमें पुकार रही है जोर जोर से कि प्लीज मुझे भी पढ़ लो एक बार, प्लीज देखो मैं क्या तुमसे कहना चाह रही हूँ। तो चलो देख लेते हैं, इनको नाराज नहीं करना है क्योंकि यही लाइन से जो नोट्स में आपको लिखनी है, ठीक है। तो भाई भीतरी ऊतकों के विन्यास को निम्नलिखित रूप से प्रस्तुत किया गया है। सबसे बाहर भी जो भित्ति होती है मूलीय त्वचा है, इसमें नलिकाकार सजीव घटक होते हैं, ठीक। इनमें से कुछ कोशिकाएं बाहर या निकलती निकली हुई होती हैं जो एक कोशिकीय मूल रोम से बनती हैं। वलकुट में पतली भित्ति वाली पैरेन्काइमा कोशिकाओं की नई परतें होती हैं। इनके बीच में अंतर कोशिका स्थान होता है, ठीक है। वलकुट है ये, वलकुट, वलकुट, वलकुट की सबसे भीतरी परत क्या है, अंतर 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 त्वचा होती है। इसमें नलिकाकार की कोशिकाओं की एक एकल परत होती है, ठीक है, एकल परत होती है। अब इन कोशिकाओं में अंतरा कोशिकाएं कोशिकाओं इन कोशिकाओं में अंतरा कोशिका स्थान नहीं होता है। अंतः त्वचा की कोशिकाओं की स्पर्श रेखीय तथा आर्य भित्तियों पर क्या होता है, कैस्परी, कैस्परी पट्टियों के रूप में जल अपार्ग में मोमी पदार्थ सुबेरिन होता है। हमने यही बताया था कि वहां पे कौन सा है भाई, सुबेरिन मौजूद है, ठीक है। कहाँ पे बताया था, ये रहा कि यहाँ पर सुबेरिन मौजूद है, ठीक है, यही बताया था कि सुबेरिन है यहाँ पे, ठीक। अंतः त्वचा से भीतर की या मोटी भित्ति पैरेन्काइमा कोशिकाएं होती हैं, ठीक है। यहाँ पर अंतः त्वचा से भीतर की, मतलब उससे अंदर की जो है क्या है, भीतर की या तो मोटी भित्ति पैरन कोशिकाएं होंगी, ठीक है, जिसे क्या बोलते हैं, परिरंभ कहते हैं। परिरंभ भी बताया देखो यहाँ पे मैंने, कहाँ गया परिरंभ, कहाँ गया, कहाँ गया, ये रहा, ये जो कोशिका है ये क्या है, परिरंभ है, ठीक है, इन कोशिकाओं में द्वितीयक वृद्धि के दौरान संवहन कैम्बियम तथा पार्श्व मूल प्रेरित होता है। ठीक है, पिथ यहाँ पर छोटी अथवा स्पष्ट है। क्लियर यहाँ पर? चलो मुझे लगता है कि यहाँ पर आपको समझ में आ गया होगा। ठीक है, कोई भी गलती नहीं हुई होगी। चलो थोड़ा सा और है जो इसके बारे में जान लेते हैं कि भाई पैरेन्काइमा जो कोशिकाएं होती हैं, पैरेन्काइमी कोशिकाओं के बारे में अगर हम बात करते हैं तो पैरेन्काइमी कोशिकाएं, पैरेन्काइमी कोशिकाएं जो कि क्या है, जो जाइलम व फ्लोएम बंडल के बीच है, बंडल के बीच में है, उन्हें क्या कहते हैं? कंसेक्यूटिव ऊतक कहते हैं। उन्हें क्या बोला हमने? कंसेक्यूटिव। इसको दूसरे कलर से लिख देते हैं ताकि क्या है आपको आराम से नजर आए। इन्हें क्या बोला हमने? ब्लू से लिखते हैं। इनको हम क्या कहते हैं? इनको हम कंज्यू कंज्यूक्यूटिव कंसेक्यूटिव ऊतक कहते हैं। ठीक है, चलो ये हो गया। अब भाई अब बात यहां से क्या आती है कि यहां पर क्या होता है, दो से चार तक जाइलम और फ्लोएम, दो से चार तक जाइलम व फ्लोएम के खंड होते हैं। ठीक है, दो से चार नंबर में, जो मैं ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि दो से चार नंबर में दो से चार लेकर क्या है कि भाई इनके खंड मौजूद होते हैं। ठीक है, इनकी संख्या मैंने बोलता कितनी संख्या होती है, दो से चार संख्या में होते हैं ये। ठीक है, चलो फिर आगे बात करते हैं कि भाई इसके बाद जाइलम और फ्लोएम जो होते हैं, इसके बाद क्या होता है, इसके बाद जाइलम व फ्लोएम के बीच कैम्बियम, कैम्बियम छल्ला बनता है। ठीक है, छल्ला बनता है। ठीक है, इनके बीच में क्या बनता है, जाइलम और फ्लोएम के बीच कैम्बियम छल्ला बनता है। देखो यहाँ दिखाया था, जाइलम और फ्लोएम के बीच में क्या है, ये कैम्बियम छल्ला है, है ना, कैम्बियम छल्ला है ना। हम्म, चलो इनके बीच में बन गया। ठीक है, अगला पॉइंट देख लेते हैं भाई, जो अंतः त्वचा होती है, ठीक है, किस कलर से लिखे, चलो हाँ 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 इससे लिख देते हैं। जो अंतः त्वचा होती है, अंतः त्वचा के अंदर के अंदर की ओर सारे ऊतक, अंदर की ओर सारे जो ऊतक होते हैं, सारे के सारे जो ऊतक हैं, जैसे कि क्या है, परिरंभ है, है ना, परिरंभ हो गया, संवहन ऊतक हो गया, संवहन ऊतक हो गया, तथा पिथ हो गई, ठीक है, पिथ हो गई। ये सब क्या करते हैं, ये सब मिलकर, ये सब मिलकर क्या बनाते हैं, रंभ, यानी कि स्टेल बनाते हैं, ठीक है। तो ये सब किसके बारे में था भाई, द्विबीजपत्री पादप की मूल के बारे में था, ठीक है। अब मुझे नहीं लगता कि यहाँ पे देखो हर एक एक चीज आपको इस तरीके से लाइन वाइज लिखी हुई है कि आपको नोट्स बनाने में कोई दिक्कत होगी या आपको समझने में कोई दिक्कत होनी चाहिए। देखो समझ में कब नहीं आता है, जब हम ध्यान नहीं देते हैं कोई भी चीज है। अगर आप जो है कोई गाना भी याद करना चाह रहे हो ना, ठीक है, तो उसे भी याद करने के लिए आपको उस गाने की लाइन को समझना पड़ता है। जब तक आप उसकी लाइन नहीं समझोगे, उसका मतलब नहीं समझोगे, आपको गाना याद नहीं होगा। स्टोरीज होती है मूवी की, आपको ऐसे याद हो जाती हैं चुटकियों में। क्यों याद हो जाती हैं? क्योंकि आपका अंदर से मन करता है यार ये इंटरेस्टिंग है, है ना, इंटरेस्टिंग, मजा आ रहा है इसमें। लेकिन भाई यहाँ पर इसको समझने के लिए भी वो मजा आपको अंदर से क्रिएट करना पड़ेगा, जो मैं हर बार आपको समझाती हूँ। यकीन मानो बायोलॉजी बहुत इंटरेस्टिंग है, बहुत प्यारा सब्जेक्ट है, बहुत मजा आता है इसको पढ़ने में, ठीक है। तो यहाँ पर भाई थोड़ा सा ध्यान दो और समझो इन चीजों के बारे में। ये चीजें हमारे आस पड़ोस की हैं, सारे पादप हमारे आस पड़ोस के हैं, है ना। चलो <clears throat> हम्म, देखो यहाँ पे देखो समझाया गया है किस तरीके से, ठीक है। यहाँ पर देखो क्या है, परिरंभ ये रहा, ठीक है, ये रहा परिरंभ, प्रोटोजाइलम आ गया, ये देखो मेटाजाइलम आ गया जो हमने लास्ट क्लास में देखा था। ये देखो ये पिथ आ गई है यहाँ पर, ठीक है, ये फ्लोएम आ गया है यहाँ पर, ठीक है। ये क्या है, ये अंतः अंतः त्वचा है ये, ठीक है। ये हमारा वलकुट आ गया है, ये हमारा बाह्य त्वचा है, ये मूल रोम है, ठीक है। तो हाँ मूल रोम यहाँ पर हमने नहीं दिखाया था भाई, ये ये रही हमारी मूल रोम, ठीक है। मूल रोम यानी कि रूट, यही पहचान होती है एक मूल की। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज मैं बताना भूल गई कि भाई अगर आपसे कोई कहेगा कि कैसे पहचानोगे कि ये मूल रोम है, नहीं कैसे पहचानोगे कि ये जड़ है या मूल है, तो भाई ध्यान रखना इसके ऊपर ये मूल रोम होंगे, मूल रोम, जिसको हम क्या कहते हैं, रूट हेयर्स, ठीक है, जिसको हमने क्या बोला, रूट हेयर बोला, ठीक है। तो यहाँ पर ध्यान रखना इस चीज का।
चलो अब आ जाता है हमारा एक बीजपत्री। हम बात करते हैं एक बीजपत्री के बारे में, ठीक है। हमने दो द्विबीजपत्री के बारे में बहुत सारी बातें कर ली हैं, ठीक है, उसको अच्छे से समझ लिया है। बिल्कुल उसी तरीके से ध्यान लगा के, मन लगा के आपको इसको भी समझना है, इसको भी डिसअपॉइंट नहीं करना है। बेचारा ये बोलेगा उसको तो तुमने पढ़ लिया, मेरे को नहीं पढ़ रहे हो, तुम भेदभाव कर रहे हो मेरे साथ, तो हमें भेदभाव नहीं करना है दोनों में, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं। तो भाई सबसे पहली बात अगर हम यहाँ संवहन बंडल की करते हैं, ठीक है, यहाँ पर बात अगर हम संवहन बंडल की कर रहे हैं तो हमने क्या बोला कि द्विबीजपत्री में दो से चार हैं बस संख्या में, लेकिन यहाँ क्या है, यहाँ पर ये छह से ज्यादा है, यहाँ पर ये क्या है, छह से ज्यादा है, ठीक है। चलो ठीक है, संवहन बंडल की बात हो गई। चलो पिथ की बात कर लेते हैं अब। तो अगर पिथ की बात करते हैं तो यहाँ पर पिथ कैसी बड़ी है, वहां कैसी थी, छोटी थी, ठीक है, और स्पष्ट है। चलो पिथ भी समझ में आ गई हमको, ठीक है। अब पिथ के बाद क्या देखते हैं, चलो कैम्बियम देख लेते हैं, ठीक है। कैम्बियम की बात करते हैं तो कैम्बियम यहाँ पे क्या होता है, नहीं होता है, जो बहुत ही पहले हम लोगों ने इस चीज को बात की थी, ठीक है। तो कि भाई कैम्बियम यहाँ पे अनुपस्थित है, अनुपस्थित होता है, ठीक है, अनुपस्थित है। हम्म, चलो फिर क्या बात करते हैं यहाँ पर, द्वितीयक वृद्धि, द्वितीयक वृद्धि। तो भाई बहुत ही सिंपल सी चीज हम लोगों ने बात करी थी कि जब कैम्बियम ही नहीं है, कैम्बियम ही क्या काम करता है, द्वितीयक वृद्धि का काम करता है। तो जब कैम्बियम ही नहीं है तो द्वितीयक वृद्धि कहाँ से होगी, तो भाई नहीं होगी, ठीक है, नहीं होगी। क्लियर यहाँ तक? हम्म, अरे अभी बाय बाय नहीं करना है यार। चलो एक डायग्राम बनाते हैं और समझते हैं फिर से इसको। हम्म, चलो एक काम करते हैं, एक पेज जोड़ लेते हैं, फिर पेन भी सेलेक्ट कर लेते हैं। चलो व्हाइट लिया सबसे बाहर हमेशा की तरह। हमने क्या बोला, ये क्या है, बाह्य त्वचा है ये, है ना, नाम भी लिख लेते हैं। ये क्या है, बाह्य त्वचा, बाह्य त्वचीय ऊतक, ठीक है। इसके बाहर, इसके बाद क्या आ जाता है हमारे पास, इसके बाद हमारे पास यहाँ पे क्या होता है, मूल रोम होते हैं, वो भी देख लो।
ठीक है, फिर हमारे पास क्या आता है, हमारे पास पैरेन्काइमा आता है। लो पैरेन्काइमा आ गया। फिर क्या आता है, कॉलेनकाइमा आता है हमारे पास, ठीक है, कॉलेनकाइमा आ गया। फिर क्या है, स्क्लेरेन्काइमा आ जाता है हमारे पास। लो जी स्क्लेरेन्काइमा आ गया। इनके नाम लिख देते हैं साथ साथ। ये क्या है, पैरेन्काइमा। ये दोनों क्या है आपके, कॉलेनकाइमा। ये क्या है, स्क्लेरेन्काइमा। अब स्क्लेरेन्काइमा के बाद क्या आ रहा है हमारे पास, हमने क्या बोला, अंतः त्वचा आ जाती है इस तरीके से। हम्म, अंतः त्वचा आ गई। लो ठीक है, इसको भी लिख देते हैं, ठीक है, ये आ गई। इसके बाद हमने क्या बोला, यहाँ पर क्या होता है, इस तरीके से सुबेरिन मौजूद होता है। लो जी सुबेरिन की लेयर आ गई हमारे पास, ठीक है। फिर क्या होता है, यहाँ पर अब कौन सा कलर उठाया जाए, चलो ग्रीन उठा लेते हैं। फिर इसके अंदर परिरंभ होता है। लो जी ये परिरंभ है, परिरंभ, ठीक है। परिरंभ के बाद अब यहाँ कौन सा कलर उठाया जाए, चलो व्हाइट ही उठा लेते हैं, ठीक है। उसके बाद परिरंभ के अंदर क्या होता है भाई, हमें पता है पिथ होता है सबसे अंदर, ये रहा पिथ। अब ये क्या है, पिथ है। चलो पहले पिथ लिख देती हूँ, फिर जाइलम फ्लोएम बाद में दिखाते हैं। पिथ यानी कि मज्जा, ठीक है, लिख देती हूँ, कभी बोलो कि कंफ्यूजन हो रहा है, मत पता ही नहीं है मैम कि पिथ क्या होता है। फिर अगर यहाँ पे मैं जाइलम फ्लोएम की बात करती हूँ तो जाइलम फ्लोएम बोलूं तो भाई जाइलम फ्लोएम कैसे है, हम्म जाइलम फ्लोएम के लिए जगह कम तो नहीं रह गई है, हैं? लो इस तरीके से बना देते हैं, ठीक है। ये क्या है आपका, जाइलम हो गया। ये क्या है, जाइलम हो गया। फ्लोएम कैसा है यहाँ पे, फ्लोएम किससे बनाए, पहले तो जाइलम एक कम रह गया ना यहाँ पे। लो फ्लोएम हम बना देते हैं, कौन सा कलर उठाए, चलो येलो यही उठा लेते, नहीं यहाँ तो दिखाई देगा यार, डार्क ब्लू उठा लेते हैं, चलो ठीक है। इनके बीच में क्या है ये, लो ये आ गया आपका फ्लोएम।
ठीक है, ये आ गया आपका फ्लोएम। अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने क्या बोला कि यहाँ पर कैम्बियम मौजूद नहीं है। यहाँ पे दो से छह संख्या में क्या है, संवहन बंडल के अंदर, है ना, दो से छह संख्या में जाइलम फ्लोएम, वहां क्या था, चार थे, है ना, यहाँ दो से छह है। तो यहाँ पर चीजों का अंतर ये है, ठीक है, कोई ज्यादा खास अंतर नहीं है। तो यहाँ पर इनको समझ लेना, ठीक है। चलो अब यहाँ पे थोड़ा जान लेते हैं, कुछ लाइंस है जो मैं आपको बताना चाहूंगी कि भाई हाँ हमारी बुक में क्या लिखा है, जिनको आपको एज अ नोट्स लेना है। तो अगर मैं एक बीजपत्री मूल की बात कर रही हूँ, ठीक है, उसके शरीर की बात कर रही हूँ, एक बीज पत्री मूल के अगर मैं शरीर की बात कर रही हूँ, शरीर की बात कर रही हूँ, तो बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं होता है इनके शरीर में द्विबीजपत्री से अगर कंपैरिजन किया जाए तो। जो इनका शरीर होता है वो बहुत ज्यादा अलग नहीं होता है, अलग नहीं होता है किससे, द्विबीजपत्री पादपों के शरीर से, ठीक है, किससे, द्विबीजपत्री, द्विबीजपत्री जो पादप की मूल होती है, पादप की मूल के शरीर से, ठीक है, बहुत ज्यादा अंतर नहीं होता है, ठीक। अब इसमें क्या होता है, इसमें क्या है, इसमें भाई बाह्य त्वचा, बाह्य त्वचा, वलकुट, ठीक है, बाह्य त्वचा वलकुट हो गया है। फिर क्या आता है, अंतः त्वचा आता है, ठीक है, अंतः त्वचा आ गया आपका, परिरंभ आ गया, ठीक है, संवहन बंडल आ जाता है, संवहन बंडल आ गया, और इसके साथ साथ क्या आ गया आपका, पिथ आ गया, यानी कि मज्जा आ गया, ठीक है, आते हैं। चलो अब अगर एक बीज पत्री में, जब हम एक बीज पत्री में इनकी संख्या की बात करते हैं, ठीक है, इनकी संख्या की बात करते हैं कि यहाँ जब हम संख्या की बात करते हैं तो संख्या में कितने हैं, संख्या की बात करते हैं तो संख्या मैंने क्या बोला, छह से अधिक, छह से अधिक संख्या में ये होते हैं, ठीक है। चलो ये भी ठीक है। अब भाई जो पिथ है, अगर हम पिथ की बात करते हैं तो पिथ क्या है, बड़ी है। पिथ क्या है या मज्जा बोलो, ये क्या है, बड़ी है, ठीक है। और क्या है, स्पष्ट है, यानी कि क्लियर है, ठीक है। अब मूल में यहाँ पे कैम्बियम जो होता है वो मौजूद नहीं होता है, ठीक है। मूल में क्या है, कैम्बियम मौजूद नहीं है। मूल में कैम्बियम मौजूद नहीं है, इसीलिए क्या होता है इसमें, इसीलिए द्वितीयक वृद्धि नहीं होती है, ठीक है, इसीलिए इसमें द्वितीयक वृद्धि नहीं होती है। तो यहां तक हमने एक बीजपत्री पादप की मूल और द्विबीजपत्री पादप की मूल दोनों के बारे में अच्छे से कवर कर लिया है, ठीक है। तो अब मुझे बताओ कि यहाँ पर किसी को कोई डाउट है? मुझे लगता नहीं है कि किसी को कोई डाउट होना चाहिए, क्योंकि एक एक शब्द बड़े प्यार से यहाँ पे लिख के समझाया गया है, है ना। आपकी बातचीत भी देखी गई है, है ना, इतनी सारी बातचीत करते हो। तो चलो इस बातचीत को साइड में रखो और इसको जो है फटाफट से रिवाइज कर लेना, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। अनुप्रस्थ काट को देख लेते हैं। ये चलो सबसे पहले थोड़ा सा समझा देती हूँ आपको कि ये द्विबीजपत्री तना क्या होता है, यहाँ क्या सीन चलता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होती है, देखो निम्नलिखित संरचनाएं मौजूद होती हैं यहाँ पर, निम्नलिखित संरचनाएं मौजूद होती हैं, ठीक है। यहाँ पर क्या है, निम्नलिखित संरचनाएं हैं। चलो देख लेते हैं कौन कौन सी संरचनाएं हैं। तो भाई यहाँ पे बाह्य त्वचा मौजूद है। नंबर वन अगर लिखूं तो बाह्य त्वचा, बाह्य त्वचा तने की क्या होती है, सबसे बाहरी परत होती है, सबसे बाहरी परत होती है, ठीक है। और ये सबसे बाहरी परत तो होती है, इसके साथ साथ ये क्या काम करती है, ये इसकी सुरक्षा का काम करती है, ठीक है। किसका काम कर रही है, सुरक्षा का काम करती है, सुरक्षा कार्य करती है ये इसकी, ठीक है। अब ये जो क्या है, अपनी बाह्य त्वचा है, ठीक है, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र भी कह लो, ठीक है। तो ये जो होती है ये किससे ढकी हुई होती है, ठीक, ये भी लिख लेते हैं। ये जो बाह्य त्वचा है ये किससे ढकी हुई है? ये ढकी हुई होती है किससे? क्यूटिकल से। किससे ढकी है ये? क्यूटिकल की पतली सी परत से। क्यूटिकल की पतली सी परत से ढकी रहती है ये, ठीक है। अब ये क्या है, यहाँ पर एक और चीज जानने वाली है कि ये क्या होती है, बहुकोशिकीय होती है, ठीक है। ये जो क्यूटिकल है ये क्या होती है, बहु नहीं, ये जो पतली सी परत है, ये जो पतली सी परत है ये क्या है, बहुकोशिकीय, ठीक है, बहुकोशिकीय। यहां पर क्या होता है, एक पंक्तिक त्वचा रोम, त्वचा रोम तथा कुछ रंध्र होते हैं, ठीक है। यहाँ पर त्वचा रोम तो होते हैं, इसके साथ साथ क्या है, रंध्र भी मौजूद हैं। देखो बहुत अच्छे से प्यारे तरीके से लिख के बता रही हूँ कि बाह्य त्वचा सबसे बाहरी परत है जो सुरक्षा का कार्य करती है। अब ये जो बाह्य त्वचा है ये ढकी हुई होती है क्यूटिकल की एक पतली सी लेयर से, ठीक। अब ये जो पतली सी लेयर है ये बहुकोशिकीय होती है। अब यहाँ एक पंक्ति के त्वचा रोम तथा कुछ रंध्र होते हैं, ठीक है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं, आगे देखते हैं। अब आगे अगर हम आगे की बात करते हैं तो आगे देखते हैं कि जो बाह्य त्वचा है, बाह्य त्वचा की अगर हम बात कर रहे हैं, बाह्य त्वचा तथा परिरंभ, ठीक है, बाह्य त्वचा तथा परिरंभ के बीच, इनके बीच कोशिकाओं की, कोशिकाओं की बहुत सी सतह होती हैं, बहुत सी सतह होती हैं, जिनको क्या कहते हैं हम, वलकुट, ठीक है, जिनको क्या कहते हैं, वलकुट कहलाती हैं, ये वलकुट कहलाती हैं, ठीक है। यहां तक आप सभी को क्लियर हो गया है कि भाई यहां तक तो समझा दिया है कि भाई बाह्य त्वचा ये जो है और जो परिरंभ है इनके बीच में क्या है, बहुत सारी कोशिकाओं की सतह होती है, जैसे पैरेन्काइमा, स्क्लेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, ये सारी चीजें क्या है, बहुत सारी सतह है, ठीक है, जो क्या कहलाती है, वलकुट कहलाती है। क्लियर? चलो अब एक काम करते हैं, पहले इसको एक छोटे से डायग्राम से समझा देती हूँ मैं, वरना बोलोगे कि मैम समझ में नहीं आया, ठीक है। चलो चलो जी एक डायग्राम बनाते हैं अब। तो हमने क्या बोला, सबसे बाहर की जो लेयर है वो कौन सी है, बताओ जल्दी। जो सबसे बाहर की लेयर है वो कौन सी है? तो भाई सबसे बाहर की लेयर कुछ इस तरीके से मौजूद है, ठीक है। इसको हमने क्या नाम दिया, फटाफट कमेंट्स में बताते चलो क्या नाम दिया। हाँ, तो इसको हमने नाम दिया भाई बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र, ठीक है। और क्या बोला, ये एक परतीय होता है। ये क्या होता है, एक परतीय होता है। अब हमने क्या बोला, इसके ऊपर क्यूटिकल की लेयर मौजूद होती है पतली सी, ठीक है। इसके ऊपर ये क्यूटिकल की एक पतली सी लेयर मौजूद है, ये लो, इसको भी नाम दे देते हैं क्यूटिकल की परत, ठीक है, क्यूटिकल की परत है ये, ठीक है। अब ये जो क्यूटिकल होते हैं इसके ऊपर हमने क्या बोला, त्वचा रोम होते हैं। देखो यहाँ बोला ना हमने कि भाई कहाँ गए त्वचा रोम, ये रहे त्वचा रोम होते हैं, है ना। तो लो जी इसके ऊपर क्या है, ये त्वचा रोम है, ठीक है। इसको भी नाम दे देते हैं त्वचा रोम, ठीक है। इसके ऊपर क्या है, त्वचा रोम है। यहां तक सबको समझ में आ रहा है ना, है ना? वेरी गुड, समझ में आ रहा है, नहीं समझ में आ रहा है तो वर्चुअल मुक्का खाओगे, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं। फिर हाँ, यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर एक लेयर मौजूद होती है इस तरीके से कोशिकाओं की, इसके नीचे, ठीक है। ये कौन सी है, ये कॉलन काइमा कहलाती है। और यहाँ पर इस कॉलन काइमा में क्या है, क्या कहलाएगी ये, कॉलन काइमा। यहाँ पर अंतरकोशिकीय स्थान मौजूद नहीं होता है, याद रखना है, ठीक है। यहाँ पर अंतरकोशिकीय स्थान नहीं होता है। इसके बाद क्या आती है, इसके बाद हमारे पास एक और आती है भाई, इस तरीके से कोशिकाओं की बनी हुई, ठीक है। ये लो जी एक और आ गई है, ठीक। ये कौन सी लेयर कहलाएगी आपकी, जो ये वाली लेयर है ये लेयर कहलाएगी आपकी, कौन सी लेयर कहलाएगी, तो भाई ये आपकी पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा। और यहाँ पर अंतरकोशिकीय स्थान मौजूद होता है। अच्छा एक और चीज, ये जो बाह्य त्वचा ऊतक है, बाह्य त्वचा ये पैरेन्काइमा कोशिकाओं से बना हुआ होता है ये भी, तो इसको भी आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। चलो पैरेन्काइमा आ गया। इसके बाद भाई एक और आ गई है लेयर आपकी, ठीक है, लो जी लेयर आ गई है एक और। ये लेयर क्या कहलाती है, मतलब ये परत क्या कहलाती है? ये परत आपकी क्या है? स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है, स्क्लेरेन्काइमा कहलाएगा ये। ऐसा लग रहा है ये माँ लिख दिया है यहाँ पर, स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है। अब ये जो तीनों परत हैं, ये तीनों परत मिलके क्या बना रही हैं? ये जो है तीनों मिलके कॉर्टेक्स बना रही हैं, ठीक है, कॉर्टेक्स। ये तीनों मिलके क्या बनाती हैं? कॉर्टेक्स बनाती हैं, ठीक। चलो अब ये आ गया। अब हमने बोला कि इसके बाहर एक और संरचना होती है ऐसे करके। जल्दी से मुझे कमेंट्स में बता दो कि ये कौन सी संरचना होती है। इतने मैं इसको कंप्लीट कर रही हूं, बता दो फटाफट से ये कौन सी संरचना है और इसमें पट्टियां पाई जाती हैं इस तरीके से, बताओ जल्दी। ये जो पट्टियां हैं लाल रंग की, ये क्या है और ये संरचना क्या है? तो जो पट्टियां हैं वो तो छोड़ो, पहले बताती हूँ कि ये क्या है, अंतः अंतः स्वतचीय, ठीक है। और इसके ऊपर ये जो पट्टियां हैं, ये पट्टियां क्या है? ये है भैया अपना स्टार्च आच्छद, ठीक है, स्टार्च आच्छद, ठीक है। और ये किससे बना हुआ होता है? ये बना हुआ होता है स्क्लेरेन्काइमा कोशिकाओं से, ठीक है, ये स्क्लेरेन्काइमा कोशिकाओं से बना हुआ होता है। चलो यहां तक क्लियर। अब क्या, अब इसके अंदर हमने क्या बोला, एक और लेयर होती है ऐसे करके, ये लेयर क्या कहलाती है बताओ? ये लेयर क्या कहलाएगी? परिरंभ कहलाएगी। और क्या कहलाएगी? परिरंभ कहलाएगी, ठीक है। अब परिरंभ के अंदर एक और छोटी सी संरचना होती है। बोलोगे मैडम इसके अंदर तो घुसती चली जा रही है संरचना। अब ये जो संरचना है, ये संरचना क्या है भाई? मज्जा, ठीक है, मज्जा है। चलो इतना क्लियर। अब इतना डायग्राम तो हो गया है, मेन मुद्दे पे आते हैं कि भैया ये वाला जो पूरा हिस्सा है ये क्या है? भरण ऊतक तंत्र कहलाएगा। हमने कहा था कि चाहे जड़ हो, तना हो, पत्तियां हो, सबसे बड़ा जो भाग होता है वो भरण ऊतक तंत्र का होता है, ठीक है। तो ये भाग क्या है? अगर बाह्य त्वचा को छोड़ दे तो भरण ऊतक तंत्र है। और यहाँ पर जहां जाइलम और फ्लोएम होता है ये क्या है? संवहन ऊतक तंत्र कहलाता है। करेक्ट, बिल्कुल। तो संवहन ऊतक तंत्र की जब बात हो रही है तो भाई जाइलम फ्लोएम को हम पीछे कैसे छोड़ सकते हैं, ठीक है।
तो अच्छा, एक और चीज कि ये जो पट्टियां होती हैं, ये पट्टियां क्या काम करती हैं? भोजन संग्रहण का काम करती हैं, यहाँ पर ये याद रखना, ठीक। चलो अब यहाँ पे क्या बोला हमने कि भाई संवहन ऊतक में क्या है, यहाँ पर जाइलम और फ्लोएम होता है, ठीक है, जाइलम और फ्लोएम होता है। तो चलो जाइलम फ्लोएम देख लेते हैं। लो जी, तो यहाँ पर बात ये आती है कि ये जाइलम फ्लोएम कैसे होते हैं मौजूद। हम्म, तो यहाँ पर जो फ्लोएम है वो अंदर की तरफ हो गया, ठीक है, फ्लोएम अंदर की तरफ हो गया ऐसे, एक मिनट, ये लो, ठीक है। और जाइलम की बात करें तो बाहर की तरफ आ गया, ठीक, जाइलम और फ्लोएम हो गया। अब इन दोनों के बीच में एक और संरचना मौजूद होती है जिसको हम कहते हैं कैम्बियम, अम, हम्म, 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 जिसको हमने क्या बोला, कैम्बियम। ये कैम्बियम क्या काम करता है भाई? द्वितीयक वृद्धि का काम करता है, ठीक है। चलो जी कैम्बियम जी आप भी आ जाओ बाहर, कैम्बियम आ गया, ठीक है। कैम्बियम क्या करता है? द्वितीयक वृद्धि का काम करता है। अच्छा, एक और चीज जो यहाँ पर जाइलम और फ्लोएम है वो कैसे हैं? संयुक्त हैं। यहाँ पर ये क्या है? संयुक्त रूप से मौजूद होते हैं, ठीक है। मुझे नहीं लगता है डायग्राम बनाने में आपको बिल्कुल भी दिक्कत हुई होगी, बहुत देखो आसानी से इजी से तरीके से समझाया है बिल्कुल एक एक चीज को। फटाफट से थम्स अप दिखा दो कि हाँ समझ में आ गया है, दिखा दो फटाफट से थम्स अप ताकि मैं इस कहानी को और आगे बढ़ा सकूं। हाँ फटाफट से, चलो बढ़िया, आगे बढ़ जाते हैं। अब बात करते हैं द्विबीजपत्री तने की। वैसे तो अभी भी हम इसी की बात कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन हमने यहाँ इसका अनुप्रस्थ काट देख लिया था क्योंकि इतना हमने इसके बारे में जान लिया था, इतना, ठीक है, इतना जाना था। अभी तो इतना सारा बाकी है, है ना, अभी तो इतना सारा बाकी है, हमने तो सिर्फ यही जाना है अभी तक, इतना। चलो बात करते हैं आगे कि भाई इसके बीच तीन क्षेत्र होते हैं, ठीक है, तीन क्षेत्र होते हैं, यहाँ पर तीन क्षेत्र होते हैं।
चलो देख लेते हैं। हमने क्या बोला सबसे पहले कि सबसे पहले हमारे पास क्या है, बाहरी अध त्वचा, अधस्य त्वचा, ठीक है, बाहरी अधस्य त्वचा, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम क्या कहते हैं, बताओ जल्दी से, इसको क्या बोलेंगे हम, जल्दी बताओ। हाइपोडर्मिस, हाइपोडर्मिस, ठीक है। ये क्या होती है, कॉलन काइमा की कुछ परतों से मिलके बनी हुई होती है। किससे बनी होती है ये? कॉलन, ये कॉलन काइमा की कुछ परतों से मिलकर बनी हुई होती है, ठीक है, बनी हुई होती है। और कहाँ होती है ये? जो बाह्य त्वचा होती है उसके नीचे होती है, ठीक है। कहाँ होती है ये? ये बाह्य त्वचा जो होती है, ठीक है, उसके ठीक नीचे होती है। जो बाह्य त्वचा है उसके ठीक नीचे होती है, ठीक है। ये शैशवक तना जो होता है, मतलब जो प्यारा सा कोमल सा होता है शैशवक तना, उसको क्या करती है, ये क्या करती है, शैशवक, शैशव भी बोल सकते हैं, हाँ, शैशव यानी कि यंग प्यारा सा बच्चा, ठीक है, तने को यांत्रिक सहारा देती है, यांत्रिक सहारा देती है, ये काम करती है ये, ठीक है। चलो अब यहाँ पर अगर वलकुट सतह की बात करते हैं कि भाई जो वलकुट सतह है, ठीक है, तो जो वलकुट सत, वलकुट सतह जो होती है वो क्या है भाई, अधस त्वचा के नीचे होती है, नीचे होती है, ठीक है। अब इसमें क्या होता है जब हम इसकी बात कर रहे हैं तो भाई इसमें क्या हो गया, इसमें क्या होता है, इसमें गोलाकार ठीक है, और पतली भित्ति वाले, पतली भित्ति वाले पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा कोशिकाओं की कुछ परतें होती हैं, कोशिकाओं की कुछ परतें होती हैं। देखो ये सारी चीजें वो लिख रही हूँ जो डायग्राम में अभी मैंने आपको यहाँ समझाई है, ठीक है, कि भाई पहले कॉलेनकाइमा समझाया मैंने आपको, ठीक है, कि कॉलेनकाइमा की परत से बनी हुई होती है जिसको हम क्या बोलते हैं, अधस्य त्वचा बोलते हैं। इसके बाद हम पैरेन्काइमा की बात कर रहे हैं, यानी कि मैंने क्या बोला है कि वल्कुट सतह अधस्य त्वचा के नीचे होती है, इसमें गोलाकार पतली भित्ति वाले पैरेन्काइमा की कुछ कोशिकाएं होती हैं। ये देखो फिर नेक्स्ट में पैरेन्काइमा आ गया है ना, तो कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं रखना है, जो यहाँ डायग्राम बनाया है मैंने हम उसी की बात कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ उसी की बात कर रहे हैं। हम्म, चलो मान लिया कि ठीक है चलो इसमें ये होती हैं। अब इसमें सुस्पष्ट क्या होता है, यहाँ पर सुस्पष्ट अंतरकोशिकीय स्थान मौजूद होता है। यहाँ मैंने आपको बताया था कि कॉलेनकाइमा में क्या है, अंतरकोशिकीय स्थान नहीं है, पर पैरेन्काइमा में क्या है, अंतरकोशिकीय स्थान मौजूद है। हम्म, अब इनमें क्या है, कहाँ लिखूं, चलो यहां से बताती हूँ। ये जो पैरेन्काइमा कोशिकाएं हैं इनमें अंतर कोशिकीय स्थान क्या होता है, होता है। ठीक है, क्लियर इतनी बातें, बिल्कुल मत बोलना कि नहीं हुई है, मार लगेगी वरना। चलो नेक्स्ट समझते हैं, ये क्या था, थर्ड पॉइंट। अब नंबर चार पे आ जाते हैं। तो जो अंतः त्वचा वल्कुट होती है ना, जो अंतः त्वचा होती है, अंतः त्वचा वल्कुट, जो अंतः त्वचा वल्कुट की क्या होती है, सबसे अंतः त्वचा वल्कुट की सबसे क्या होती है, भीतरी सतह होती है, सबसे अंदर की होती है, ठीक है, सबसे भीतरी, भीतरी सतह होती है, ठीक है। अब इनमें क्या होता है, इनमें क्या होता है ये भी देख लो। अब इनमें क्या होता है, हाँ, नाल आकार की, इनमें नाल आकार की कोशिकाओं की एक सतह होती है, इनमें नाल आकार की कोशिकाओं की एक सतह होती है, ठीक है। अब ये जो कोशिकाएं होती हैं यहाँ पर ये क्या करती हैं, तो ये जो कोशिकाएं होती हैं यहाँ पर ये क्या काम करती हैं, इन कोशिकाओं में स्टार्च जो होता है वो प्रचुर मात्रा में होता है। अगर हम इन कोशिकाएं की बात, कोशिकाओं की बात करते हैं, ये जो कोशिकाएं हैं इनमें क्या होता है, इनमें जो स्टार्च है, मैंने पहले भी बताया था आपको, स्टार्च क्या है, प्रचुर मात्रा में है, प्रचुर मात्रा में होता है, बहुत ज्यादा अमाउंट में होता है, ठीक है। इसी वजह से इसको हमने क्या नाम दिया, इसीलिए इसको हम क्या कहते हैं, स्टार्च आच्छद भी कहते हैं इसको, ठीक है। इसीलिए इसको क्या कहते हैं, स्टार्च आच्छद कहते हैं। चलो जी, हम एग्री करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट देखें तो नेक्स्ट पॉइंट बोले कि भैया इनमें क्या होता है, जाइलम और फ्लोएम की अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, तो जाइलम और जो फ्लोएम है, ठीक है, ये कैसे हैं, संयुक्त रूप से होते हैं, संयुक्त रूप से होते हैं, ठीक है। जहां पर क्या होता है कि फ्लोएम अंदर होता है और जाइलम बाहर होता है। जहां पर क्या होता है कि भाई क्या होता है, जहां पर मैंने क्या बताया था अभी कि क्या है, जाइलम बाहर है, ये देखो जाइलम बाहर है, फ्लोएम अंदर है, यही बताया था। तो यहाँ पर क्या होता है, जाइलम बाहर की तरफ होता है, बाहर की तरफ, और फ्लोएम अंदर की तरफ होता है, ठीक है। जाइलम क्या है, बाहर की तरफ, और फ्लोएम क्या है, अंदर की तरफ है। अब ये दोनों जो होते हैं कैसे होते हैं, ये संयुक्त रूप से होते हैं, संयुक्त रूप से आ, मौजूद होते हैं, मौजूद होते हैं, ठीक है। यहाँ पर एक और चीज आती है, यहाँ पर एक और चीज आती है, क्या चीज बोलूंगी भाई मैं, मैं कौन सा पॉइंट था हमारा, छह, सातवां पॉइंट। अगर हम कैम्बियम की बात करते हैं यहाँ पर, ठीक है, हाँ कैम्बियम की अगर हम बात करते हैं तो जो कैम्बियम है यहाँ पर नहीं होता है, नहीं कैम्बियम यहाँ पर होता है, सॉरी कैम्बियम यहाँ पर होता है, ठीक है। और ये किस लिए जिम्मेदार होता है, द्वितीयक वृद्धि के लिए, ठीक है, द्वितीयक वृद्धि के लिए, ठीक है। अब मुझे बताओ कि कितने बच्चों को यहाँ तक सब कुछ समझ में आ गया है, ठीक। तो हमने ये द्विबीजपत्री तना यहाँ पर खत्म किया है, पर ये लेक्चर भी खत्म नहीं हुआ है, ठीक है। खाली द्विबीजपत्री तना खत्म हुआ है, इसके आगे भी एक बीजपत्री बचा हुआ है, ठीक है। बताओ जल्दी, आ गया सबको समझ में? देखो बहुत अच्छे से बहुत प्यार से समझाया मैंने, मना मत कर देना मेरा दिल टूट जाएगा। देखो कितने प्यारे तरीके से लिख लिख के समझाया, डायग्राम बना के समझाया, दिख रहा है डायग्राम? हाँ। अच्छा एक चीज और याद रखना कि जब भी हम डायग्राम बनाते हैं ना, तो जो इसकी लेबलिंग होती है हमेशा एक ही साइड रखते हैं। हमेशा देखना कि जो लेबलिंग है हमेशा इस साइड में रखी जाती है, क्या इससे बहुत खूबसूरत लगता है, कोई कंफ्यूजन नहीं होता। इसलिए जब भी आप लेबलिंग करो, ठीक है, और मतलब लेबलिंग क्या है, इनके नाम लिखो, ठीक है, तो इसी तरीके से लिखना, बिल्कुल ऐसे नहीं कोई इधर कोई उधर कोई उधर कोई उधर, नहीं, क्योंकि ढूंढने वाले को भी दिक्कत होगी, अच्छा इसके बाद कौन सा था, कहाँ देखूं मैं, वो भी सोचेगा कहाँ देखूं। तो बेटर है आप इस तरीके से एक ही लाइन में लिखो, देखने वाले को भी दिक्कत नहीं होगी। अच्छा सबसे बाहर ये है, फिर ये है, फिर ये, फिर ये, फिर ये, फिर ऐसे करके देखो, ठीक है, कि देखने वाले को भी दिक्कत नहीं होगी। जब आप इसको देखोगे ना, इसका पीडीएफ देखोगे, आपको भी दिक्कत नहीं होगी बिल्कुल समझने में, वरना सोचोगे अरे यार त्वचा रोम के बाद क्यूटिकल परत कहाँ है, ठीक है, अरे स्टार्च आच्छद कहाँ है, अरे ये कहाँ है, वो कहाँ है, ठीक है। तो इन चीजों का ध्यान रखना। चलो अब हम बात करते हैं भाई किसकी, एक बीज पादप की बात करते हैं। हम्म, तो पहले थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं कि एक बीज पादप की जब हम बात कर रहे हैं, चलो तो अगर हम एक बीज पादप की यहाँ पर बात कर रहे हैं तो एक बीज तने का शरीर की जो रचना होती है, एक बीज पत्री तने की जो संरचना होती है, संरचना होती है, वो कैसी होती है, वो द्विबीजपत्री तने से अलग होती है, ठीक है। ये क्या होती है, द्विबीज पत्री तने की संरचना से, तने की संरचना से कुछ अलग होती है, अलग होती है। कैसे होती है, डायग्राम बना के समझाऊंगी, टेंशन मत लो। लेकिन यहां पर क्या होता है, यहां पर ऊतकों के विन्यस्त रहने के क्रम में क्या हो जाता है, कोई अंतर नहीं होता है, ठीक। यहां पर जो ऊतक होते हैं, ऊतकों के आ, विन्यस्त रहने के या होने के जो क्रम होता है, क्रम में कोई अंतर नहीं है, ठीक है, अंतर नहीं है, सारी चीजें वही हैं, ठीक है, सारी की सारी चीजें वही हैं, यहाँ पर कुछ डिफरेंस नहीं है। बस यहाँ पे चलो मैं आपको क्या है एक डायग्राम बना के समझा देती हूँ कि इसका अनुप्रस्थ काट की हम बात करते हैं। तो हमको मालूम है सबसे बाहर की त्वचा क्या है भाई, हमने हर बार वही बना रहे हैं, ये लो कई दिन से बना रहे हैं इसको हम, और इसको क्या नाम दे रहे हैं हम, ये है हमारी बाह्य त्वचीय, है ना, ये क्या है, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र, ठीक है, ये है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है, त्वचा रोम नहीं होती है, इस चीज का ध्यान रखना है, यहाँ पर त्वचा रोम नहीं होती है, इसके ऊपर क्या है, क्यूटिकल की लेयर होती है एक, ये रही आपकी क्यूटिकल की लेयर, लो, ठीक है, क्यूटिकल की लेयर बोल दो या परत बोल दो, ठीक है, ये आ गई है। चलो अब इसके बाद क्या आती है भैया, जल्दी बताओ इसके बाद कौन सी आती है, मार लगेगी वरना, जल्दी बताओ कमेंट में, आप ही मुझे बताओगे कि क्या आती है इसके बाद, बताओ फटाफट से बोलो। अरे भाई इसके बाहर आ, इसके बाद आती है कौन सी आ गई बताओ, ये कॉलेनकाइमा, क्या है ये, कॉलेनकाइमा, ठीक है। और इस कॉलेनकाइमा में क्या है, अंतरकोशिकीय स्थान नहीं होता है, ठीक है, अंतरकोशिकीय स्थान नहीं होता है। इसके बाद आती है हमारी पैरेन्काइमा, ठीक है, इसमें क्या होता है, अंतरकोशिकीय स्थान मौजूद होता है पैरेन्काइमा में। कौन सी है ये हमारी, पैरेन्काइमा, ठीक है, पैरेन्काइमा आ गई है अब हमारी, चलो मान लेते हैं आ गई है। पैरेन्काइमा के बाद क्या आती है, स्क्लेरेन्काइमा आती है। लो जी ये स्क्लेरेन्काइमा आ गई है हमारी, इसका भी नाम लिख देते हैं। यहाँ देखो ध्यान से देखते चलना कि एक्चुअली में अंतर कहाँ आ रहा है, स्क्लेरेन्काइमा, ठीक है। तो एक्चुअली में देखो यहाँ पे डिफरेंस कहाँ आ रहा है, डिफरेंस पता होना बहुत ज्यादा जरूरी है। इसके बाद हमने क्या बोला था, ये क्या होता है, एक इस तरीके से संरचना बताई थी मैंने। क्या है ये संरचना? हाँ बताओ क्या है ये संरचना? बताओ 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 क्या है ये संरचना? हम्म, अंतर त्वचीय, अंतर त्वचीय, सॉरी अंतः त्वचीय, ये आम, ये ये करेक्ट है, ठीक। अब इसके अंदर मैंने क्या बोला था, एक पतली सी पट्टी होती है, ये बताया था, पतली सी पट्टी होती है, है ना। ये पट्टी क्या है? ये पट्टी आपकी क्या है भाई? स्टार्च। ये क्या है? स्टार्च आच्छाद, है ना, यही है, ठीक है। ये क्या है? स्टार्च आच्छाद। अब हमने क्या बोला कि यहाँ पर एक डिफरेंस है, ठीक है। क्या बोला हमने यहाँ पे कि यहाँ पर देखो संरचना जो होती है वो अलग होती है, हमने ये बोला, ठीक है। उसको का विन्यास होने के क्रम में कोई अंतर नहीं होता है, लेकिन यहाँ पे लेकिन फिर भी डिफरेंस होता है। तो अब तक जो हमने पढ़ा है, अरे thanks आ गया ये तो, तो अब तक जो हमने पढ़ा है इसमें आपको कोई डिफरेंस नजर आया है भाई? ये तो भरण ऊतक आ गया है ना, भरण ऊतक आ गया, उससे बाहर क्या है, बाह्य त्वचीय ऊतक आ गया। अब यहाँ पर अंतर आपको कहाँ देखने मिलेगा? संवहन ऊतक में। लेकिन उससे पहले चलो परिरंभ तो बना ही देती हूं मैं। ये लो, ये आपका परिरंभ आ गया है, ठीक है, नाम लिख देते हैं, ये बोलेगा मुझे भूल गए हो आप। परिरंभ आ गया है और परिरंभ में क्या होता है? पिथ होता है। ये लो जी, पिथ आ गया है, है ना, यानी कि मज्जा बोल दो इसको, मज्जा, ठीक। अब हम जब यहाँ पे जाइलम और फ्लोएम की बात कर रहे हैं बेटा, कि जाइलम और फ्लोएम जो होते हैं यहाँ पर बिखरे हुए होते हैं, ठीक है, ऐसे बिखरे हुए होते हैं यहाँ पर, जाइलम और फ्लोएम यहाँ पर बिखरे हुए होते हैं, ठीक है, कि ऊपर आ गया जाइलम, नीचे आ गया phloem, xylem phloem, xylem phloem, xylem phloem, xylem phloem, इस तरीके से क्या ये बिखरी हुई संरचना में मौजूद होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो बिखरे हुए संवहन बंडल हैं, ठीक है, यहाँ पर यही अंतर है इसमें, यहाँ पर ये जो पोर्शन है यही यहाँ पर अंतर है, बाकी सब क्या है, ऑलमोस्ट सेम है, कोई डिफरेंस नहीं है, सिर्फ यहीं पे ये डिफरेंस आता है, ठीक है। तो इतनी बात आप सभी को समझ में आ गई है, मत बोलना कि नहीं आई, बोलो हाँ आ गई है, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाते हैं और थोड़ा सा इनके बारे में और जान लेते हैं। हम्म, चलो अब मैं अगर अगले की बात करती हूँ कि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर जो एक बीजपत्री तने की बाह्य त्वचा होती है, जो एक बीज पत्री तना है, इसकी जो बाह्य त्वचा है, बाह्य त्वचा है, उस पर क्या है, त्वचा रोम नहीं होते हैं, नहीं होते हैं। ठीक है, चलो फिर अगले की बात करते हैं। अब एक बीज पत्री में क्या होता है, यहीं पे मैं बोलूं तो भाई एक बीज पत्री में, एक बीज पत्री तने में क्या होता है, जो अधस त्वचा क्या होती है, स्क्लेरन काइमा कोशिकाओं से बनी हुई होती है, कोशिकाओं से बनी हुई होती है, बनी हुई होती है। इतनी बात क्लियर सबको है ना, इतनी बात सबको क्लियर हो गई है। अब अगर यहाँ पे वलकुट की बात करते हैं हम, तो वलकुट में कई सतह होती हैं। ठीक है, चलो नेक्स्ट पेज पे आ जाते हैं। तो वलकुट में क्या होता है, ये कौन सा नंबर था, चार पांच। अगर हम वलकुट की बात करते हैं तो वलकुट में क्या है, कई सतह होती हैं, कई सतह होती हैं। ठीक है, बहुत सारी सतह होती हैं। इनमें क्या होता है, ये जो सतह होती हैं इनमें, इनमें क्या है, बहुत सी, बहुत से बिखरे हुए संवहन, संवहन क्या बंडल होते हैं। इनमें क्या है, बहुत सारे बिखरे हुए संवहन बंडल होते हैं। ठीक है, ठीक है जी, मान लेते हैं। अब इसके जो संवहन बंडल हैं, ठीक है, इसके जो संवहन बंडल हैं, किसकी बात कर रहे हैं हम, ये जो संवहन बंडल है यहाँ पर क्या होता है, ये संयुक्त होते हैं, इसके साथ साथ बंद होते हैं। ये जो संवहन बंडल हैं ये क्या होते हैं, संयुक्त होते हैं, संयुक्त होते हैं तथा बंद होते हैं, बंद होते हैं। अब परिधीय संवहन बंडल जो होते हैं, अगर हम परिधीय संवहन बंडल की बात करते हैं, परिधीय संवहन बंडल की अगर बात हो रही है तो यहाँ क्या हो रहा है, ये प्रायः क्या होते हैं, छोटे होते हैं, छोटे होते हैं। ठीक है, और क्या होते हैं, केंद्र में बड़े होते हैं, ठीक। फिर ये जो संवहन बंडल हैं, इनमें फ्लोएम पैरेन्काइमा की अगर हम बात करें, इन संवहन बंडल में, आहा, इनमें क्या होता है, अगर हम किसकी बात करें, कौन सा कलर उठाएं, चलो ग्रीन उठा लेते हैं। संवहन बंडल में अगर ये जो संवहन, अरे इसको नहीं उठाते वरना सोचोगे आप परिधि की बात हो रही है, अगले पॉइंट में लिख देते हैं, कोई बात नहीं। तो यहाँ पे अगर मैं संवहन बंडल की बात करती हूँ, संवहन बंडल की अगर बात करती हूँ तो यहाँ पे क्या है, आ, फ्लोएम पैरेन्काइमा जो होता है, फ्लोएम पैरेन्काइमा नहीं होते हैं। और क्या होता है इसके साथ साथ, नहीं होते हैं, और इनमें क्या है, इनमें गुहाएं भी नहीं होती हैं, इनमें गुहाएं भी नहीं होती हैं, गुहाएं नहीं होती हैं, ठीक है, इनमें क्या है, गुहाएं भी नहीं होती हैं। तो इसके साथ मुझे पूरी उम्मीद है कि भाई ये इतना कुछ समझ में आ गया होगा आप सबको, है ना। बिल्कुल मत बोलना कि नहीं आया समझ में, मार लगेगी वरना। बोलो तो फिर से समझा देती हूँ एक बार, कोई दिक्कत नहीं है कि भाई एक बीजपत्री तने की जो संरचना होती है वो द्विबीजपत्री से क्या होती है, थोड़ी सी अलग होती है। सब कुछ सेम है, सब कुछ सेम है, पर थोड़ा फिर भी अंतर है, ठीक है। जो ऊतकों के क्या है, विन्यास होने की जो क्रम है उसमें कोई डिफरेंस नहीं होता है, सेम उसी क्रम में होते हैं जैसे द्विबीजपत्री में होते हैं, ठीक है। अब हमने क्या बोला, यहाँ जो क्या है, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र है, उसके ऊपर क्या है, त्वचा रोम नहीं है, ठीक है, त्वचा रोम नहीं है, लेकिन वहां क्यूटिकल की लेयर देखो मौजूद है, पर यहाँ पे त्वचा रोम नहीं है, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो तना है इसमें क्या है भाई, जो अधस्थ त्वचा स्क्लेरेन्काइमा कोशिकाओं से बनी हुई होती है, ठीक है। फिर अगर मैं कहूँ कि वलकुट की बात करते हैं तो वलकुट में बहुत सारी लेयर्स होती हैं, सतह होती है, और इनमें बहुत से बिखरे हुए संवहन क्या होते हैं, बंडल होते हैं। अब ये जो संवहन बंडल होते हैं, ये देखो, ये जो संवहन बंडल है ये क्या है, संयुक्त है और बंद है, ठीक है, बिखरे हुए हैं। चलो यानी कि हम क्या देखेंगे, अच्छा चलो यहाँ पे समझो, पहले एक चीज समझो, ठीक है। मैंने क्या बोला कि ये जो तना है इस पे क्या है, ये पत्ती है, ठीक है, इस पे क्या है, ये पत्ती है। अब अगर मैं इस पत्ती के अनुप्रस्थ काट की बात करती हूँ कि अगर ये पत्ती है इसका अनुप्रस्थ काट करेंगे तो ये कैसे दिखाई देगी, हम्म, तो हमें इसका अनुप्रस्थ काट करेंगे, अगर हम इसको ऐसे काटें, ऐसे काटें, कैसे भी काटें, तो मतलब हमको ये वाला हिस्सा चाहिए। अगर आप ऐसे भी काटोगे तब भी ये वाला हिस्सा, ऐसे काटोगे तब भी ये वाला हिस्सा, समझ रहे हो, ठीक है।
तो चलो फटाफट से बनाते हैं इसका भाग, ठीक है। हमको पता है सबसे बाहरी जो है क्या बाह्य त्वचा जो होती है वो पत्ती में अगर हम इस तरीके से भी काट रहे हैं तो ऐसे आएगा ना, ये पत्ती के बीच में ऐसे है ना, ऐसे आएगी। तो यानी कि ये क्या है, ये बाहरी सतह है, यानी कि पत्ती के एक ऊपर वाली और एक नीचे वाली, है ना। ये ऊपरी भाग है पत्ती का और ये नीचे वाला भाग है। अगर मेरा हाथ पत्ती है, ठीक है, ऐसे देखो पत्ती है, तो ये क्या है, ये ऊपरी बाह्य त्वचा है और ये क्या है, नीचे वाली बाह्य त्वचा है, ठीक है। चलो तो अगर मैं यहाँ पे बनाना शुरू करती हूँ तो कैसे बनाऊंगी, ये देखो, ठीक है, ये क्या है, देखो ये ऊपरी भाग हो गया, ऊपरी बाह्य त्वचा, ये क्या है, नीचे वाली बाह्य त्वचा, ठीक। तो चलो इसको नाम दे देते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर इसकी जो ऊपर वाली बाह्य त्वचा है ना, इसका नाम है अभयक्ष, अभयक्ष बाह्य त्वचा, ठीक है। ये जो ऊपर वाला भाग है, जो ऊपर वाला भाग है उसका नाम क्या है, अभयक्ष बाह्य त्वचा। और जो नीचे वाला भाग है इसका नाम क्या है, अपाक्ष, अपाक्ष बाह्य त्वचा, ठीक है। ये क्या है, नीचे वाला भाग है ये, ठीक है, निचला भाग कह सकते हैं इसको, ठीक है। तो दोनों लेयर ये हो गई है यहाँ पर, हाँ। चलो फिर यहाँ पर क्या कहा जाता है भाई, पत्ती में दो प्रकार की त्वचा है, हमने देख ली, एक अभयक्ष बाह्य त्वचा और नीचे वाली कौन सी है, अपाक्ष बाह्य त्वचा, ठीक है। उसके बाद अगर मैं कहूं कि यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर क्यूटिकल की एक परत पाई जाती है, ठीक है। अरे फिर से व्हाइट कलर उठा लिया, चलो क्यूटिकल की अगर मैं परत बनाती हूँ तो ग्रीन कलर से बना देते हैं। ये रही आपकी क्यूटिकल की परत इसके ऊपर, ठीक है। ये क्यूटिकल की परत क्या काम करती है, हाँ क्या काम करती है ये क्यूटिकल की परत, बताओ जल्दी जल्दी कमेंट में बताओ। तो क्यूटिकल की परत है ये, चलो लिख देते हैं ये क्या है, क्यूटिकल परत, ठीक है। ये भी क्या है, क्यूटिकल परत, ठीक है। दोनों हो गई, यहां भी हो गई क्यूटिकल की परत और यहां भी हो गई क्यूटिकल की परत, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर जब क्यूटिकल की परत है तो यहाँ पर क्या होता है भाई, पत्तियों में रंध्र पाए जाते हैं, ठीक है। पत्तियों की संरचना कैसे पहचानोगे आप कि भाई ये किस चीज का अनुप्रस्थ काट है, जड़ का है, मूल का है या पत्ती का है? नहीं, जड़ का है, तने का है या पत्ती का है, कैसे पहचानोगे? कैसे पहचानेंगे कि भाई पत्ती में क्या होते हैं, रंध्र होते हैं, इसीलिए पहचान जाएंगे हम, है ना। तो पत्ती में क्या है, रंध्र है, यानी कि इसमें रंध्र पाए जाएंगे। तो यहाँ पर बात ये होती है द्विबीजपत्री में कि जो रंध्र होते हैं ना, वो ऊपर वाली सतह में या तो बहुत कम होंगे या होंगे ही नहीं। वो कहाँ होंगे, नीचे वाली सतह में होंगे बहुत ज्यादा। क्यों? क्योंकि इससे क्या होता है, वाष्पोत्सर्जन होता है और जो गैस होता है उनका विनिमय होता है। तो भाई ऊपरी जगह में अगर ये ज्यादा होंगे तो क्या होगा, जो वाष्पोत्सर्जन है यानी कि जो इवेपोरेशन की प्रोसेस है वो बहुत ज्यादा होगी। पत्ती में से जो पानी का लॉस है, पानी का नुकसान है, वो बहुत ज्यादा हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए ऊपर की तरफ ना होके ये नीचे की तरफ होते हैं ताकि कम नुकसान हो जल का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बोलूं या तो बहुत कम होंगे ये, और यहाँ पे क्या है, बहुत ज्यादा होंगे, ठीक है। ये भी लिख देते हैं, चलो। ये क्या है आपके, रंध्र, ठीक है। ये क्या है, रंध्र, ठीक है। इतनी बात क्लियर सबको, है ना। चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब रंध्र के बारे में तो हमने बात कर ली है। फिर हमने अब तक क्या देखा था कि भाई बाह्य त्वचा के बाद क्या होता है, भरण ऊतक तंत्र पाया जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ट्विस्ट आ जाता है, यहाँ पर भरण ऊतक तंत्र नहीं होता है, उसके बदले कुछ और पाया जाता है इतने हिस्से में। ये जो हिस्सा होता है, ठीक है, इसको हमने क्या नाम दिया यहाँ पर, इसको हमने नाम दिया पर्ण मध्योतक, ठीक है, पर्ण मध्योतक यानी कि पर्ण का मध्य ऊतक, ठीक है। पर्ण यानी पत्ती, मध्य यानी बीच में और ऊतक यानी कि ऊतक, ठीक है। चलो अब देखते हैं यहाँ पर क्या होता है। यहाँ पर भरण ऊतक तंत्र की जगह पर्ण मध्योतक पाया जाता है। अब ये क्या होता है, ये दो प्रकार का होता है। हम्म, यहाँ पे देखते हैं, ठीक है। हमने क्या बोला कि यहाँ पर जो पत्ती होती है तो पत्ती में क्या है, पर्ण, पत्ती में क्या है, पर्ण मध्य, क्या है, पर्ण मध्योतक, ठीक है, पर्ण मध्योतक। अब ये क्या होता है, ये दो प्रकार का होता है, ठीक है, दो प्रकार का हो गया। एक हो गया बंडल कोशिकाएं, ठीक है, बंडल कोशिकाएं, ठीक है, और दूसरा क्या हो गया, दूसरा आपका हो गया आ, दूसरा आपका हो गया स्पंज, स्पंज कोशिकाएं। ठीक है, तो भैया पहला हो गया बंडल कोशिकाएं, दूसरा हो गया स्पंज कोशिकाएं। ठीक, चलो अब क्या कहेंगे यहाँ पर कि भैया ये जो बंडल कोशिकाएं होती हैं इनको हम क्या बोलते हैं, खंभ भी बोलते हैं। ठीक है, खंभ कोशिकाएं, ठीक है, या खंभ पैरेन्काइमा। ठीक है, चलो अब हमने बोला कि ये दो प्रकार की हैं कि भाई बंडल कोशिकाएं और स्पंज कोशिकाएं। ये जो बंडल कोशिकाएं होती हैं ये क्या बंडल की शेप की होती हैं। ये कैसी होती है, बंडल की आकृति होती है इनमें, बंडल की आकृति के जैसी होती हैं। ठीक है, ओके, मतलब कि इनकी शेप कैसी है, इनकी शेप कुछ ऐसे होती है, ऐसे करके। ठीक है, अब अगर स्पंज की बात करते हैं तो ये कैसे होती है, ऐसे होती है। ठीक है, अब बात यहाँ पर ये आती है कि ये बनी किससे होती है, तो ये बनी हुई होती है भाई पैरेन्काइमा से, पैरेन्काइमा से बनी होती है। फिर अगर स्पंज की बात करते हैं तो ये किससे बनी है, पैरेन्काइमा से। ठीक है, किससे बनी है ये, पैरेन्काइमा से बनी है। इतना क्लियर सबको? चलो अब यहाँ पर जब हम पर्ण मध्योतक की बात कर रहे हैं तो हमने बोला ये दो तरीके की है, हम्म, दो तरीके की है। तो यहाँ पर कलर कौन सा लिया है, ब्लू। चलो तो यहाँ पर सबसे पहले हमारी कौन सी कोशिकाएं आ गई ऐसे करके, देखो साथ साथ डायग्राम बनाओगे ना तो समझ में आ जाएगा। ठीक है, इस तरीके से, और यहाँ पे कैसे आ गई, इस तरीके से, दोनों की दोनों क्या है ये बंडल कोशिका। ठीक है, क्या है ये, बंडल कोशिका। चलो नाम लिख देते हैं, बंडल कोशिका। दोनों तरफ है क्योंकि ये है ना, ये वाली भी और ये वाली भी, बंडल कोशिका। ठीक है, अब हमने क्या बोला कि दूसरी वाली कौन सी है, देखो एक तो बंडल कोशिका हो गई है, ठीक है, खंभ भी बोल दो कि खंबे जैसा है ये, ठीक। दूसरी कौन सी है, स्पंज, जो कि क्या है, गोल है। ठीक, चलो अब गोल बना देते हैं यहाँ पर, लो ये आ गई। ठीक है, ये क्या है हमारी स्पंज कोशिका, ओके ना, ठीक है। मतलब ये पूरे में होंगी, पूरे में, ठीक है। मैंने सिर्फ इतना बना के छोड़ दिया है, कंफ्यूजन बिल्कुल नहीं रखना है, ठीक है। तो ये क्या है हमारी स्पंज कोशिका, स्पंज कोशिका, ठीक है। चलो इस, हमने इसकी भी बात कर ली। अब अगर हम बात करते हैं, कौन सा कलर उठाएं, ग्रीन उठाते हैं, चलो। अब अगर हम बात करते हैं इसके बाद संवहन बंडल की, भाई संवहन बंडल भी तो होगा। पहला बाह्य ऊतक हो गया है, ठीक है, दूसरा क्या है, पर्ण मध्योतक हो गया है, तीसरा संवहन भी तो होगा जिसमें जाइलम और फ्लोएम होते हैं। तो यहाँ पर जो जाइलम और फ्लोएम है वो इन पत्तियों में भी मौजूद होते हैं, और कैसे होते हैं, संयुक्त रूप से, ठीक है। तो सबसे पहले जब हम संवहन ऊतक की बात कर रहे हैं, ये लो, ये आ गया आपका, ठीक है, इसका नाम लिख देते हैं, चलो, संवहन ऊतक तंत्र, जिसमें जाइलम और फ्लोएम होते हैं, ठीक है। तो इसके अंदर क्या है, जाइलम और फ्लोएम है, ठीक है। इसके अंदर क्या है, जाइलम और फ्लोएम, ठीक है। इस चीज का ध्यान रखना है बिल्कुल। ये क्या है, जाइलम और फ्लोएम इसके अंदर है, ठीक है। चलो इतना क्लियर सबको, ये मत बोलना नहीं हुआ, बहुत मार लगाऊंगी। अब यहाँ पे जान लो कि जो द्विबीजपत्री पादप होते हैं ना, इनकी जो पत्तियां होती हैं, ठीक है, ये जो द्विबीजपत्री पादप है, इनकी जो पत्तियां हैं, इनकी जो पत्तियां हैं, इनमें जालिका, इनमें क्या है, जालिका शिरा विन्यास होता है, जालिका शिरा विन्यास, ठीक है। इसका मतलब है जालिका शिरा विन्यास का कि यहाँ जो ये पत्ती है, मैं अगर ये पत्ती बना रही हूँ तो इस पत्ती के अंदर क्या है, इस तरीके से ये क्या है, हाँ ये शिरा हो गई है, और शिरा के ऊपर भी क्या है, ये छोटी छोटी सी इस तरीके से क्या है, ये शिरिकाएं हैं, और जिनमें इस तरीके से होता है वो क्या कहलाती है, वहां पे कहलाएगा कि ये क्या है, शिरा विन्यास इनका जालिका जैसा है, ठीक है। वहीं अगर एक बीज पत्री की बात करें तो उसमें समांतर रूप से होती हैं ये। क्लियर? हम्म, चलो अब मुझे लगता है कि यहाँ पे सब क्लियर हो गया है, ठीक है। हाँ बताया नहीं आपने क्यूटिकल क्या काम करता है, क्यूटल के क्यूटिकल क्या करता है भाई, जल की हानि को रोकता है, हम्म, जल की हानि को रोकने का काम करता है क्यूटिकल।
चलो, इसका मतलब यहाँ पर आपको ये चीजें समझ में आ गई हैं, हम्म, कि भैया दो बाह्य सतह है, बाह्य त्वचा है, उसके बाद हमारा स्पंज बंडल कोशिका है, फिर ये लाल वाला पोर्शन हमारा क्या है, ये हमारा स्पंज कोशिका है, फिर यहाँ पर हमारा संवहन ऊतक आ गया है जिसके अंदर जाइलम फ्लोएम है। एक और चीज छूट गई है यहाँ पर, क्या, बंडल आच्छाद, बंडल आच्छाद, ये जाइलम और फ्लोएम इस तरीके से दिखा देती हूँ, कभी आप लोग कंफ्यूज हो जाओ, है ना। ये, और ये क्या है हमारा, ये है बंडल आच्छाद, ठीक है, ऐसे दिखा देते हैं क्योंकि पहले क्या है आप कंफ्यूज हो गए होगे थोड़ा सा, अब ना बिल्कुल कंफ्यूज मत होना, ठीक है। चलो आगे बढ़ जाए। ओके, पृष्ठाधार द्विबीज पत्री, पत, द्विबीज पत्री, ठीक है, अब हम इसके बारे में बात करते हैं। तो यहाँ पर जो पृष्ठाधार पत्ती होती है, ठीक है, पत्ती के फलक जो होते हैं, ये जो पृष्ठाधार पत्ती है, नंबर वन लिखते हैं, ये जो पृष्ठाधार पत्ती है, देखो जो चीज हमने अभी तक यहाँ पर सीखी है, ठीक है, जो चीज हमने यहाँ पर सीखी है अभी, उसको हम क्या करेंगे अब थ्योरी में सीखेंगे। तो जो पृष्ठाधार पत्ती के फलक की अगर बात करते हैं, पत्ती के फलक की लंबवत काट तीन प्रमुख, तीन प्रमुख भागों में होती है, भागों में होती है। कौन कौन से तीन प्रमुख? बाह्य त्वचा है ना, तीन प्रमुख भाग कौन से हो गए? बाह्य त्वचा, ठीक है, दूसरी क्या हो गई? पर्ण मध्योतक, ठीक है, और तीसरा क्या हो गया हमारा? संवहन तंत्र, संवहन तंत्र। ये तीन भागों में विभाजित हो जाती है, ठीक है। कितने भागों में भाई? तीन भागों में। अब जो बाह्य त्वचा है, जो बाह्य त्वचा है, देखो यहाँ पे, ये बाह्य त्वचा क्या है? ऊपरी सतह क्या कहलाएगी? उभयक्ष, और जो नीचे वाली सतह है वो उपाक्ष, ठीक है। तो ये जो ऊपरी सतह है, बाह्य त्वचा की अगर बात करते हैं तो जो ऊपरी सतह है, ऊपरी सतह जो है, स, हाँ, ऊपरी सतह की बात करें, दूसरी निचली सतह की बात करते हैं, फिर गलत लिख दिया, ठीक है। अगर हम इसकी बात करते हैं तो क्या है, ऊपरी सतह क्या कहलाती है हमारी? अभयक्ष, अभयक्ष, बाह्य त्वचा, बाह्य त्वचा। और जो निचली सतह है वो क्या है? अपाक्ष बाह्य त्वचा। ठीक है, तो दो यहाँ पर है और दोनों पे क्या है? दोनों पे क्यूटिकल होते हैं, दोनों पे क्यूटिकल मौजूद होते हैं। ठीक है। अच्छा, कल कल जब कल जब शाम को क्लास चल रही थी, मतलब कल क्या डेली देखती हूँ, हम्म, क्योंकि जहाँ पे आप लोग बातचीत करते हैं उनमें से एक मैं भी होती हूँ, आपके कमेंट्स देखती रहती हूँ। तो आप लोग पढ़ते तो हो नहीं, इधर उधर की उधर उधर की बातें करते रहते हो। बेटा देखो, चाहे आप फ्री क्लासेस ले रहे हो या पेड क्लासेस ले रहे हो, अल्टीमेटली जा तो पढ़ने के लिए रहे हो ना, आप पढ़ते नहीं हो। आप लोगों को नहीं लगता कि आप अपना समय बर्बाद करते हो? मुझे तो ऐसा लगता है कि अगर मेरा एक मिनट भी कहीं खाली बर्बाद हो रहा है ना तो कितना टाइम वेस्ट हो गया। पर मुझे समझ में नहीं आता कि आप लोगों को महसूस ही नहीं होता है कि आप लोगों का समय बर्बाद हो रहा है। और एक बात हमेशा याद रखना, जो आपके माँ बाप भी कहेंगे और जो आपके टीचर्स भी आपको समझाते हैं कि अगर आज समय को आप बर्बाद करोगे तो कल समय आपको रुला देगा और आप सोचोगे काश उस समय हमने पढ़ लिया होता। ठीक है, काश उस समय हमने पढ़ लिया होता। ये जो आप यहाँ सब करते रहते हो ना, ये सब चीजें बिल्कुल समझ में नहीं आती मुझे कि आप लोग कैसे टाइम बर्बाद कर सकते हो अपना। आप लोगों को टाइम की कीमत ही नहीं है कि कितना कीमती होता है समय, कि एक बार बीत गया तो ये समय वापस नहीं आएगा। अगर मैं कल की क्लास की बात करती हूँ, लास्ट क्लास की बात करती हूँ, तो क्या उस क्लास में जो पढ़ा आप लोगों ने, सच बताना ईमानदारी से, क्या आप लोगों को याद भी है कि क्या पढ़ा था? नहीं मालूम होगा आप में। आप में से इक्का दुक्का ऐसे बच्चे होंगे जिनको मालूम होगा एक्चुअली में, जिनके कमेंट्स में देख रही थी कि हाँ ये लोग पढ़ने में इंटरेस्टेड हैं, उन लोगों को मालूम होगा। बाकी जितने बच्चे वहां थे उनमें से किसी को नहीं मालूम होगा, क्योंकि उनको अपनी बातों से ही फुर्सत नहीं थी। अगर आप आए हो तो पढ़ लो, अगर यहाँ मैं मेहनत से पढ़ा रही हूँ तो पढ़ लो, क्योंकि अच्छी चीजें जहां से भी मिले सीख लो, कोई बुराई नहीं है। पैसे दे के सीखने से अच्छा है कि अगर फ्री में सीख रहे हो तो वो बेटर है। हाँ, समझ रहे हो बातों को? तो ये चैटिंग में ध्यान ना लगा के थोड़ा सा पढ़ाई में ध्यान लगाओ, यकीन मानो आपका आने वाला टाइम बहुत अच्छा होगा। क्योंकि जितना इजी तरीके से पढ़ रहे हो आप यहाँ पर ना, क्या ही बोलूं, चलो पढ़ लो।
ठीक है, तो यहाँ पे क्या है, देखो ये जो है ऊपरी सतह है, निचली सतह है, ठीक है। ऊपरी सतह उभयक्ष बाह्य त्वचा कहलाएगी और निचली वाली क्या है, उपाक्ष बाह्य त्वचा। और इन दोनों में ही क्या है, क्यूटिकल मौजूद होते हैं। हम्म, ठीक है। अब मैं कहूं कि इन दोनों में कंपैरिजन किया जाए तो ये वाली सतह जो होती है, यहाँ पर जो रंध्र होते हैं वो ज्यादा होते हैं, ज्यादा होते हैं, ठीक है। यहाँ पे क्या होते हैं, या तो कम होंगे, ठीक है, जो रंध्र हैं या तो कम होंगे या फिर बिल्कुल नहीं होंगे, बिल्कुल नहीं, ठीक है, या तो कम होंगे या बिल्कुल नहीं होंगे, ये दोनों चीजें क्लियर है, इतनी बात है ना। चलो आगे बढ़ते हैं, कौन सा ब्लू कलर उठाया जाए इस बार। हम्म, ठीक है। अब बात कर ली कि भाई हमने बाह्य त्वचा के बारे में। दूसरी चीज क्या है कि पर, पर्ण मध्योतक। अब बाह्य त्वचा जो होती है, चाहे ऊपर की हो या नीचे की हो, उन दोनों के बीच में पर्ण मध्योतक होते हैं, ठीक है। अगले पेज पे लिख लेते हैं कि जो बाह्य त्वचा होती है, बाह्य त्वचा जो होती है, ठीक है, ऊपरी और नीची दोनों जो होती हैं, ठीक है, ऊपरी और निचली, ठीक है, इन दोनों के बीच में, दोनों के बीच में क्या है, इन दोनों के बीच में क्या है, पर्ण मध्योतक, ठीक है, पर्ण मध्योतक, ठीक है, इन दोनों के बीच में क्या है, पर्ण मध्योतक है, ठीक है। चलो अगला देखते हैं। अब ये जो पर्ण मध्योतक है, इसमें क्या है, इस पर्ण मध्योतक में क्या है, क्लोरोप्लास्ट होते हैं, क्लोरोप्लास्ट होते हैं, ठीक है। यहाँ क्या होते हैं, क्लोरोप्लास्ट होते हैं, याद रखना, पर्ण मध्योतक में क्लोरोप्लास्ट होते हैं, ठीक है। चलो अब यहाँ पे क्या है, ये किससे बनी हुई होती है, ये बनी हुई होती हैं, बनी हुई होती है किससे, पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा कोशिकाओं से, ठीक है, कोशिकाओं से बनी हुई होती हैं ये दोनों, ठीक। चलो जी मान लेते हैं हम, लेकिन यहाँ पर एक और चीज आ जाती है, इसको हटा देते हैं। चलो हम्म, एक और चीज आती है, क्या चीज आती है कि भाई ये जो पर्ण मध्योतक है, मैंने आपको बताया दो प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो इसके दो प्रकार कौन से हैं? दो प्रकार के होते हैं। तो अगर मैं इसके दो प्रकारों की बात करती हूँ तो भाई पहला क्या है, खम्भ, जिसको हमने बंडल भी बोला, खम्भ पैरेन्काइमा, पैरेन्काइमा बोल सकते हैं इसको, ठीक है, खम्भ पैरेन्काइमा, या फिर इसको हमने क्या बोला था, बंडल भी बोला था, है ना, क्या बंडल कोशिका, ठीक है, बनी हुई तो पैरेन्काइमा से ही है ये। फिर दूसरा क्या था हमारे पास, स्पंज कोशिका या स्पंजी कोशिका बोल दो, ठीक है, दो तरह के तरीके की हो गई है। अब इनकी अगर संरचना की बात करते हैं तो मैंने बताया था कि इनकी संरचना कैसी है। ये जो होती है कुछ इस तरीके से मौजूद होती है, है ना, ऐसे इस तरीके से होती हैं। इनकी अगर हम बात करेंगे इनकी, तो ये ऐसे होती हैं, ठीक है, ये इस तरीके से होती हैं, ठीक। इतनी बात सबको क्लियर, बिल्कुल समझ में आ गई है, है ना। तो मुझे लगता है आगे बढ़ना चाहिए। अब जो खम्भ पैरेन्काइमा की जो ऊपरी क्या होती है, खम्भ पैरेन्काइमा की ऊपरी बाह्य त्वचा के बिल्कुल नीचे, ये है इसकी ऊपरी बाह्य त्वचा के बिल्कुल नीचे क्या होती है, हाँ, इनकी कोशिकाएं जो होती हैं, इनकी कोशिकाएं, इनकी कोशिकाएं लंबी होती हैं। ये क्या होती हैं, ये जो खम्भ पैरेन्काइमा है ये ऊपरी बाह्य त्वचा के बिल्कुल नीचे होती है और इनकी कोशिकाएं कैसी होती हैं, इनकी कोशिकाएं लंबी होती हैं, ठीक है। इस तरीके से देखो, ये रही ना, लंबी होती है इनकी कोशिकाएं, ठीक। फिर अगर मैं बात करती हूँ भाई किसकी, कि किसकी बात कर रहे हैं अब हम, स्पंजी पैरेन्काइमा की, यानी कि स्पंजी कोशि-, कोशिकाओं की बात करते हैं, ये स्पंजी पैरेन्काइमा बोल दो। तो भाई यहाँ पे क्या होता है, ये क्या है, हम्म, कहाँ लिखे, चलो ये क्या है, ये है हमारा खंभ कोशिकाओं के नीचे होती है ये, ये स्पंजी पैरेन्काइमा जो है खंभ कोशिकाओं से नीचे होती है, ठीक है। ये क्या होती है, खंभ कोशिकाओं से नीचे होती है।
या बोल सकते हो नीचे से जो है, जो निचली बाह्य त्वचा है उसके ऊपर होती है, ऐसे भी बोल सकते हो, नीचे होती है। और कहाँ होती है? निचली बाह्य त्वचा तक, निचली बाह्य त्वचा तक होती हैं ये, ठीक है। और ये कैसी होती हैं? अंडाकार होती हैं या गोल बोल दो, अंडाकार या फिर गोल, ठीक है, बोल सकते हो आप इसे, ठीक। क्लियर इतनी बात है ना? बताओ सबको क्लियर है? इतने अच्छे से इतने प्यार से तो लिख लिख के आपको कोई समझाएगा भी नहीं जितना समझा रही हूँ, ठीक है। ये सिर्फ मैं आपको पढ़ाने के लिए नहीं पढ़ाती हूँ, इसलिए पढ़ाती हूँ कि चीजें आपकी समझ में आ जाएं, ताकि कल को आप ये ना बोलो कि जो हमने पढ़ा था वो समय बर्बाद था, समय समझ में नहीं आया। समय बर्बाद इसलिए हो जाएगा क्योंकि आप पढ़ नहीं रहे हो। समय बर्बाद होगा क्योंकि आप पढ़ नहीं रहे हो, आपको चैटिंग से ही फुर्सत नहीं होती है। चलो फिर अगर मैं संवहन तंत्र की बात करती हूँ तो कहाँ लिख दें? यही लिख देते हैं। चलो तीसरा पॉइंट, चलो छोड़ो नेक्स्ट पेज पे लिख देते हैं, वो भी तो खाली पड़ा है। तीसरा पॉइंट, संवहन ऊतक की अगर मैं बात करूं, संवहन ऊतक की अगर हम बात करते हैं तो इसमें क्या होता है? संवहन तंत्र में संवहन बंडल होते हैं, संवहन बंडल होते हैं यहाँ, जिनमें क्या होता है? जाइलम और फ्लोएम होता है। इसमें क्या है? जाइलम और फ्लोएम है, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पर क्या है? बंडल आच्छाद भी है, ठीक है। इसके साथ साथ यहाँ पर क्या है? बंडल आच्छाद भी होता है, बंडल आच्छाद होता है, ठीक है। फिर मैं क्या बोलूं कि और क्या हो सकता है इसमें? हाँ बाकी सब तो हो गए हैं मेरे ख्याल से, हम्म सब कवर कर ही लिया है हम लोगों ने। चलो फिर इसके लिए तो इतना हो गया। ये देखो ये इस तरीके से दी हुई है, है ना, बुक में आपके इस तरीके से दिया हुआ है। देखो जाइलम है, फ्लोएम है। देखो जाइलम क्या है? जाइलम अंदर है, फ्लोएम क्या है? बाहर है, ठीक है। यहाँ पे जाइलम क्या है? अंदर है, फ्लोएम क्या है? बाहर है, ठीक है। चलो अब आता है एक बीज पत्री बीज की अनुप्रस्थ काट। अब अगर हम एक बीज पत्री पहले बना लेते हैं फिर देखते हैं। यहाँ पर हमने क्या बोला कि समांतर विन्यास पाया जाता है। अगर हम इसकी संरचना बनाएंगे तो कैसी बनेगी, ये देखो भाई, इसमें भी तो वही होगा ना, इस तरीके से, है ना, ऐसे ऊपरी और निचली बाह्य त्वचा, है ना। तो हम चलो नाम दे देते हैं इनको। ये क्या है, ये ऊपरी है, इसको हमने क्या बोला, ऊपरी वाले को क्या बोला, अभयक्ष, हाँ अभयक्ष बाह्य त्वचा, ठीक है। इसको क्या बोला हमने, अभयक्ष, अभयक्ष बाह्य त्वचा। और ये क्या है जो नीचे वाली है, ये क्या है आपकी अपाक्ष, अपाक्ष बाह्य त्वचा, ठीक है। ये क्या है, नीचे वाली है, निचली सतह, ठीक है, या निचली परत। ये क्या है, ऊपरी परत। अब इन दोनों के बीच में क्या है, देखो अब यहाँ पर हम फिर से कहते हैं कि इन दोनों के बीच में सबसे पहले हमें बाहर क्या मिलेंगी, सबसे पहली कोशिकाएं कौन सी मिलेंगी हमें यहाँ पे, बताओ कौन बताएगा, कौन सी कोशिकाएं मिलेंगी हमें यहाँ पर? हम्म, यहाँ पर भाई सारी की सारी क्या होती हैं, स्पंज कोशिकाएं होती हैं। अच्छा, उससे पहले जानो कि भाई इनमें क्यूटिकल होते हैं, क्यूटिकल जान लो, क्यूटिकल की लेयर होती है। ये रही आपकी क्यूटिकल की लेयर, दोनों तरफ होगी, ठीक है, दोनों तरफ होगी। लिख देते हैं, क्यूटिकल परत होती है, ठीक है, दोनों तरफ क्यूटिकल परत हो गई। अब रंध्र भी होते हैं, है ना, दोनों ऊपर नीचे दोनों तरफ क्या होंगे, रंध्र होंगे, ठीक। ये रहे रंध्र, लो जी, ये रहे रंध्र आपके, है ना, इनको भी लिख लेते हैं। क्या है ये, रंध्र, ठीक है, रंध्र है। अब रंध्र के बाद मैम ने क्या बोला था कि भाई ये वाला जो पूरा हिस्सा होता है ये क्या होता है, पर्ण मध्योतक, ठीक है। और इस पर्ण मध्योतक में सारी की सारी क्या होती हैं, स्पंज कोशिकाएं होती हैं, सारी की सारी यहाँ पर स्पंज कोशिकाएं होती हैं। चलो बना लेते हैं स्पंज कोशिकाओं को फिर। हम्म, ये रही। अच्छा, ऊपर भी ग्रीन नीचे भी ग्रीन हो जाएगा फिर तो, ब्लू ले लेते हैं, काम करते हैं। सारी की सारी क्या है ये आपकी स्पंज कोशिकाएं या स्पंज सेल बोल दो, देखो ये जो पढ़ाई होती है ना बेटा, एक चीज हमेशा ध्यान में रखना, ये वाइस वर्सा होती है। अगर टीचर अच्छा पढ़ाएगा तो बच्चे को पढ़ाने का मन करेगा, और अगर बच्चे पढ़ाने में, पढ़ने में इंटरेस्ट दिखाते हैं तो टीचर का मन करेगा। यहाँ पे क्या है, मैं पूरा अपना हंड्रेड परसेंट देने की कोशिश करती हूँ आप लोगों को कि आप लोगों को चीजें समझ में आए। पर जब देखती हूँ ना आप इस तरीके से चैटिंग कर रहे हो तो फिर ऐसा होता है कि यार अभी क्या ही बोलो, क्या ही करो। तो इसलिए ये मत सोचना कि जो आप लोग वहाँ चैटिंग करते हो, जो बातें करते हो, वो मेरे को नहीं पता होती, ठीक है। चलो, हमने क्या बोला कि सारे की सारे यहाँ क्या है, ये स्पंज कोशिकाएं, ठीक है। अब इस, इन स्पंज कोशिकाओं में क्या बोला हमने, संवहन ऊतक भी होता है, ठीक है। ये रहा आपका संवहन ऊतक। इस संवहन ऊतक में क्या है, इस संवहन ऊतक में क्या है, जाइलम फ्लोएम। ये रहे आपके जाइलम फ्लोएम, ठीक है। तो हमने क्या बोला, फ्लोएम बाहर है और जाइलम क्या है, अंदर है, ठीक है। ये आपका संवहन ऊतक है, ठीक है। दोनों चीजें मिला के संवहन ऊतक, ठीक है। यहाँ पे क्या है, क्या बोला मैंने कि जाइलम अंदर है और फ्लोएम बाहर, इस चीज का ध्यान रखना, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, इसका स्ट्रक्चर हो गया भाई, एक बीजपत्री का अनुप्रस्थ काट हो गया है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पर ये जो होता है संवहन होता है, जाइलम फ्लोएम, जाइलम फ्लोएम जो है यहाँ पर ये ढके हुए नहीं होते हैं, इस चीज को याद रखना, ठीक है, कि यहाँ पर ये जाइलम फ्लोएम ढके हुए नहीं होते हैं, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं। अब समृद्धि पार्श्व यानी एक बीजपत्री पौधों में समृद्धि पार्श्व की जब हम बात करेंगे, हम्म, तो क्या बात करेंगे भाई हम यहाँ पर, तो हम ये बात करेंगे, क्या बात करेंगे, दूसरा कलर उठा ले, है ना। तो यहाँ पर हम क्या बात, पहले यहाँ देख लो। अच्छा, अब यहाँ पर अगर मैं देख रही हूँ तो इन दोनों भागों में क्या है, जो रंध्र है ना, जो रंध्र है इनकी जो संख्या है वो बराबर होती है, ठीक है, ना ज्यादा ना कम, लगभग थोड़ा बहुत होता है, क्योंकि वाष्पोत्सर्जन और किसके लिए, गैसों का जो विनियम होता है उसके लिए यहाँ पर रंध्र जरूरी होते हैं, ठीक। फिर दूसरी चीज यहाँ पर, यहाँ पर ये जो पूरा पर्ण मध्योतक है ये स्पंज कोशिका से बना है, देखो यहाँ लिखे हैं, और यहाँ पर क्या होता है, बंडल छाद जो होता है वो नहीं होता है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब अगर मैं समृद्धि पार्श्व की बात करती हूँ तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पर एक समित द्विपार्श्व पत्ती का शरीर, पत्ती का शरीर और जो क्या है द्विबीजपत्री यानी कि जो पृष्ठाधार पत्ती है, है ना, जो पृष्ठाधार पत्ती है, तो इन इसका जो शरीर है, इसका जो शरीर है, इन दोनों के शरीर में अधिकांश समानता होती है। ठीक है, इन दोनों के शरीर में क्या है, अधिकांश समानता होती है या समान ही है बोल सकते हैं। ठीक है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ भिन्नता भी है। लेकिन इसके साथ साथ, लेकिन की अगर बात आती है, लेकिन कुछ भिन्नता भी है, भिन्नता भी है। क्या कि भाई ऊपरी और निचली बाह्य त्वचा पर एक समान रंध्र है। ठीक है, क्या भिन्नता है, क्या है कि जो ऊपरी और निचली बाह्य त्वचा जो है, बाह्य त्वचा पर एक समान क्यूटिकल है, या एक समान क्यूटिकल नहीं, एक समान रंध्र है, एक समान रंध्र है। ठीक है, अब अगर एग्जाम्पल यहाँ पर हम घास का लेते हैं, ठीक है, घास का अगर हम एग्जाम्पल लेते हैं, यहाँ पे ले लेते हैं। अगर हम दूसरे नंबर पे चलो हम उदाहरण लेते हैं एक, घास का, तो अगर इसका उदाहरण लेते हैं हम घास का, तो क्या होता है यहाँ पर घास में जो ऊपरी बाह्य त्वचा है, घास में जो ऊपरी बाह्य त्वचा है उसमें जो ऊपरी बाह्य त्वचा की जो कोशिका है, ऊपरी बाह्य त्वचा में कुछ कोशिका, कुछ कोशिका लंबी लंबी होंगी, खाली होंगी और रंगहीन भी हो सकती हैं, रंगहीन होती हैं। ठीक है, तो ये जो कुछ हैं इनको क्या बोलते हैं हम, इनको हमने क्या बोला, क्या बोला इनको, इनको हमने बोला आवर्ध त्वक कोशिका।
ठीक है, आवक त्वक कोशिका, जिसको हम क्या बोलते हैं, जिसको हम बोलते हैं बुलीफॉर्म। अगर नाम सुना हो तो, अगर थोड़ा सा पढ़ा हो तो पता होगा कि बुलीफॉर्म कहलाती हैं ये। ठीक है, ऐसी कोशिका क्या कहलाती है, बुलीफॉर्म। अब जब कोशिकाएं क्या है, कोशिकाएं क्या है, स्फीत है। अगर हम कोशिका की बात करते हैं तो कोशिका अगर क्या है, स्फीत, स्फीत होती हैं, तब ये क्या होती हैं, तब ये मुड़ी हुई होती हैं, मुड़ी हुई होती हैं। ठीक, जब क्या बोल रही हूँ, जब ये कोशिकाएं स्फीत होती हैं तब ये क्या करती हैं, मुड़ी हुई जो पत्तियां होती हैं, जो मुड़ी हुई पत्तियां होती हैं उनको क्या करती हैं, खुलने में मदद करती हैं, उनकी मदद करती हैं, खुलने में सहायता करती हैं, मदद करती हैं या हेल्प करती हैं, कुछ भी लिख सकते हो। ठीक है, क्लियर यहाँ पर। चलो अब इसके बाद अगर मैं कहूँ भाई जब वाष्पोत्सर्जन की अधिक दर होती है यहाँ पे, यानी कि यहाँ पर पत्तियों में से इवेपोरेशन ज्यादा होता है, तब क्या होता है, पत्तियां जो है इस वाष्पोत्सर्जन में क्या करती है, इसकी दर, दर को कम करने के लिए क्या करती है, मुड़ जाती हैं। इसका मतलब जब क्या होता है, जब वाष्पोत्सर्जन की दर ज्यादा होती है पत्तियों में, इसकी दर ज्यादा होती है, ज्यादा होती है, तो पत्तियां क्या करती हैं, तो पत्तियां इस दर को कम करने के लिए, दर को कम करने के लिए क्या करती हैं, मुड़ जाती हैं। कम करने के लिए मुड़ जाती हैं, मुड़ जाती हैं। ठीक है, अब यहां पर हमने क्या बोला, पत्तियों में क्या है, यहां तक क्लियर सबको? मना मत कर देना अगर पढ़ रहे हो तो पिटाई लगेगी। चलो चार ये हो गया। पांचवें नंबर पे अगर हम बात करते हैं तो पांचवें नंबर पे क्या है, पत्तियों में अगर शिरा विन्यास की बात करते हैं हम यहाँ पर, अगर पत्तियों में शिरा विन्यास की बात करते हैं, शिरा विन्यास की बात हो रही है, तो यहाँ पर कैसा पाया जाता है, समांतर। ठीक है, समांतर पाया जाता है, समानांतर भी बोल सकते हैं इसको।
क्या है? समानांतर होता है, ठीक है। अब समानांतर होता है यहाँ पर। अब यहाँ पे शिरा विन्यास जो है भाई, कब देख सकते हैं आप इसको? इसका शिरा विन्यास कब देख सकते हैं? कब देखोगे आप इसको? जब आ, लंबवत काट करोगे, लंबवत काट करोगे, काट करोगे तभी देख पाओगे, ठीक है। फिर अगर मैं संवहन बंडल की यहाँ पर बात कर लेती हूँ, किसकी? सिक्स पॉइंट संवहन बंडल की बात करती हूँ तो संवहन बंडल का माप जो है वो क्या है? समान होता है, यहाँ समान होता है, ठीक है। इतनी बात सबको क्लियर? मना मत कर देना, बिल्कुल भी क्लियर नहीं हुई है, है ना? उम्मीद है कि क्लियर हो गई होगी, नहीं होगी तो मार लगेगी फिर, ठीक है। तो चलो थोड़ा सा जानते हैं कि अगर मैं कहूँ कि पुष्पी पादपों का शारीर की जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर द्वितीयक वृद्धि बोलो, ठीक है। अगर मैं द्वितीयक वृद्धि बोलती हूँ, ठीक, या फिर मैं क्या बोलूं, या फिर मैं यहाँ पर बोलती हूँ कि भाई संवहनी कैम्बियम, ठीक है, संवहनी कैम्बियम। अगर मैं ये दोनों चीजें लेकर आती हूँ तो ये क्या है, तो ये क्या है मैं ये पूछना चाहती हूँ। हाँ बताओ, किसको मालूम है, कौन मुझे जवाब दे सकता है? किसको मालूम है कि भाई अगर ये दोनों चीजों की बात हो रही है तो यहाँ क्या हम बात करने वाले हैं? बताएगा कोई? कैसे बताओगे? सारा दिमाग तो चैटिंग में है, है ना? सारा दिमाग तो चैटिंग में है, कैसे बताओगे? क्योंकि आप लोगों को ये जो बातें करनी होती हैं, तुमने खाना खाया नहीं खाया, तुमने पानी पिया नहीं पिया, कल क्यों नहीं आए थे, क्यों नहीं आई थी, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट चीजें हैं, है ना। इससे तो आप लोगों को ये NEET का क्वेश्चन बनेगा आप लोगों के, ठीक है, ये आपका एग्जाम का मेन क्वेश्चन बनेगा, पांच नंबर में आएगा भाई, तो छोड़ना थोड़ी है, है ना। सबको सबको पता होना चाहिए इसका जवाब। खाना क्यों नहीं खाया, कल क्लास में क्यों नहीं आए, क्या बातें हुई, क्यों नहीं हुई, जरूरी जानना, ये जरूरी नहीं है जानना, बिल्कुल भी जरूरी नहीं है, ठीक है। चलो फिर अगर मैं कहूँ, हमने जो है पादप ऊतक की जब बात करी थी, ठीक, जब हमने पादप ऊतक के बारे में बात करी थी, ठीक है, यानी कि प्लांट tissue के बारे में जब बात करी थी, तो हमने कहा था ये दो तरीके के होते हैं, एक विभज्योतक होता है, एक स्थायी होता है, है ना। एक क्या है, विभज्योतक, ठीक है, और दूसरा क्या था? स्थायी। ठीक है, दो चीजों के बारे में हमने बात करी थी। ठीक, अच्छा ठीक है, चलो मान लेते हैं यहाँ पे हमने दो चीजों के बारे में बात करी थी। फिर क्या देखा था कि विभज्योतक में क्या होता है, जो सेल डिवीजन होता है, यानी कि क्या होती है, कोशिका विभाजन की जो प्रोसेस होती है, यहाँ पर कोशिका विभाजन जो होता है यहाँ पर, वो क्या होता है, होता रहता है, होता रहता है, होता रहता है, होता रहता है। कहाँ पर? जड़, जड़ और तने में। ठीक है, कहाँ पर? जड़ और तने में। ठीक है, इनमें होता रहता है। अब ये जो कोशिका विभाजन होता है ये होता रहता है, होता रहता है, होता रहता है, और एक ऐसे टाइम पीरियड पे आ जाता है जहां पर आके ये क्या हो जाता है, फुल स्टॉप लग जाता है इस पे, ये रुक जाता है। यही बात करी थी। ठीक है, तो जहां पर ये रुक जाता है वो जो कंडीशन होती है वो स्थायी कहलाती है। ठीक है, वो क्या कहलाती है? स्थायी ऊतक कहलाती है। ठीक है, मान लिया। ओके, अब क्या बोलना है कि भाई अगर हम बात करते हैं विभज्योतक की, तो किसमें ये हेल्प करता है, किसमें सहायता मिलती है, तो इसकी ये किसमें मदद करता है भाई? लंबाई बढ़ाने में पेड़ की, है ना, उसकी चौड़ाई बढ़ाने में हेल्प करता है। ठीक, यही होता है काम। कैसे, कैसे की बात करते हैं तो चलो एक बार देखते हैं। हम्म, हम्म, चलो अगर मैं पादप ऊतक की बात करती हूँ कि पादप ऊतक था, ठीक है, हमने कहा दो भागों में गया ये, ठीक है, एक तो गया आपका विभज्योतक, ठीक है, विभज्योतक, ठीक, और दूसरा किसमें गया? स्थायी में गया ये, ठीक है, दूसरा स्थायी में गया। फिर अगर मैंने बोला कि विभज्योतक क्या था, फिर तीन पार्ट में गया था विभज्योतक, ठीक है, कौन कौन से थे भाई? शीर्ष था, <clears throat> पहला था शीर्ष स्थ विभज्योतक ऊतक, दूसरा क्या था? अंतःविष्ट विभज्योतक ऊतक विष्ट, ठीक है, और तीसरा क्या था आपका? हम्म, पार्श्व, तीसरा क्या था? पार्श्व विभज्योतक ऊतक था। ठीक है, तो यहाँ पर ये तीन चीजें आई थी। ठीक, तो यहाँ पर क्या था, यहाँ पर किसमें आया था ये? सरल और जटिल आ गया था स्थायी में, सरल और जटिल आ गया था यहाँ पर। ठीक है, तो फिर हमने क्या बात करी थी भाई कि यहाँ पर क्या है, लंबाई और चौड़ाई जो बढ़ेगी वो इसकी वजह से बढ़ेगी। ठीक है, लंबाई और चौड़ाई जो है इसकी वजह से बढ़ेगी। ठीक है, अगर अंतर्विष्ट की बात करते हैं तो ये क्या करता है, ये कोशिकाओं में क्या करता है, विभाजन के बाद, कोशिकाओं में विभाजन के बाद क्या करता है, नई शाखाओं का निर्माण करता है, नई शाखाओं का निर्माण। ठीक है, ये दोनों चीजें यहाँ होती हैं, ये इससे होता है, ये इससे होता है। ठीक, चलो जी, यहाँ पर निर्माण हो गया है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, कि यहाँ पर जितनी भी वृद्धि हुई है, जितनी भी ग्रोथ हुई है, यहाँ पर जितनी वृद्धि हुई है, ठीक है, ग्रोथ हुई है, वो क्या है, वो क्या है, ये है प्राथमिक वृद्धि। ये क्या कहलाई, प्राथमिक वृद्धि कहलाई, ठीक है, प्राथमिक वृद्धि, ठीक है। प्राथमिक वृद्धि कैसे भाई, ये कहलाई किसकी वजह से, विभ्यजोतक ऊतक की वजह से, ठीक है। ये जो प्राथमिक वृद्धि हुई है कैसे हुई है, इस ऊतक की वजह से हुई है, विभ्यजोतक की ऊतक की वजह से, ठीक है। इतनी बात यहाँ तक क्लियर है, ठीक है। मतलब कि हम कह सकते हैं भाई इससे क्या हो रहा है, इससे लंबाई का क्या हो रहा है, हम्म क्या हो रहा है, लंबाई हो रही है इसकी वजह से, है ना। ये लंबाई का कारण है बेसिकली, जो विभ्यजोतक ऊतक है, किसका कारण है, लंबाई का कारण है, ठीक है। चलो यहाँ पे हमको ये हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर लेकिन हम क्या बात कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं किसके बारे में, द्वितीयक वृद्धि के बारे में बात कर रहे हैं। हम्म तो अगर मैं द्वितीयक वृद्धि के बारे में बात करती हूँ तो ये जो द्वितीयक वृद्धि है ये किसमें होती है, द्वितीयक ऊतक में होती है। किसमें होती है, द्वितीयक ऊतक में होती है ये, ठीक है। किसमें हुई, द्वितीयक ऊतक में होती है। लेकिन अगर मैं कहूं कि कब पता चलता है, अगर मैं कहूं कि वृद्धि हुई है, कब पता चला आपको कि हाँ ये वृद्धि हुई है, कब पता चला, तो आप क्या जवाब दोगे मुझे बताओ। हम्म अरे भाई सिंपल सी चीज है, कब पता चलेगा, जब आप देखोगे कि जो पौधा है उसकी मोटाई में क्या है, अंतर आया है, ठीक है। जो पादप है, पादप की पादप की मोटाई में वृद्धि हुई है, मोटाई में वृद्धि हुई है, ठीक है, है ना। अब ये जो द्वितीयक वृद्धि हुई है, यहाँ पर है कि भाई सवाल आता है कि ये जो द्वितीयक वृद्धि है, यहाँ पर एक सवाल आता है कि इसमें कौन कौन से ऊतक भाग लेते हैं, ठीक है, कौन कौन से ऊतक इसमें पार्टिसिपेट करते हैं। चलो फिर थोड़ा सा जान लेते हैं इसके बारे में, है ना। फिर हमने क्या देखा कि भाई जो विभ्यजोतक ऊतक है इसमें क्या है, शीर्ष हिस्सा है, अंतर्विष्ट है, पार्श्व है, ठीक है। तो अगर मैं इन दोनों की बात करती हूँ तो हमने क्या बोला कि ये दोनों क्या करते हैं, प्राथमिक वृद्धि करते हैं, है ना। ये दोनों क्या कर रहे हैं, प्राथमिक वृद्धि कर रहे हैं। लेकिन अगर मैं पार्श्व की बात करती हूँ, ये जो पार्श्व है ये क्या है, किसमें मिलेगा आपको, ये मिलेगा जड़ और तने में, है ना। जड़ व तने के पार्श्व भाग में, ठीक है। कहाँ मिलते हैं ये, जड़ और तने के पार्श्व भाग में ये पाए जाते हैं, ठीक है। जिसको हम क्या बोलते हैं, जहां पर ये क्या करते हैं, मोटाई में वृद्धि करते हैं, मोटाई में वृद्धि करते हैं, ठीक है, मोटाई में वृद्धि करते हैं, जिसको हम द्वितीयक वृद्धि कहते हैं, ठीक है। जिसको हमने क्या बोला, द्वितीयक वृद्धि कहते हैं इसको, ठीक है। इसको हमने क्या बोला, द्वितीयक वृद्धि बोला इसको, ठीक है। इतनी चीजें क्लियर। और हमें किसके बारे में बात करनी है, हमें इसी के बारे में बात करनी है। अब यहाँ पर क्या होता है, कैम्बियम आता है एक शब्द, ठीक है। कैम्बियम के बारे में ऑलरेडी हम बहुत सारी बातें कर चुके हैं, हर एक डायग्राम में हमने कैम्बियम को देखा था। तो अगर मैं कैम्बियम की बात यहाँ पर करती हूँ तो ये किसमें मिलते हैं, हमने कहा था ये द्विबीजपत्री में मिलते हैं कैम्बियम, ठीक है। मान लेते हैं द्विबीजपत्री में। और ये भी क्या काम करते हैं भाई, ये भी पादप की जो क्या होता है, ये मोटाई बढ़ाने का काम करते हैं, ठीक है। ये भी पादप की मोटाई बढ़ाने का काम करते हैं, ठीक। चलो अगर हम द्वितीयक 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 वृद्धि की बात करते हैं तो यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि भाई ये क्या काम करती हैं, द्वितीयक वृद्धि मूल तथा तना, अरे बाप रे नना लिख रही हूं मैं, तना क्या करते हैं कि लंबाई में, मूल तथा तने की लंबाई में, लंबाई में क्या कर रहे हैं, शीर्षस्थ विभ्यजोतक की सहायता से बढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ क्या होता है कि भैया क्या कि मूल तथा तना जो होती है वो जो उनकी लंबाई होती है वो शीर्षस्थ विभ्यजोतक की सहायता से बढ़ते हैं, ठीक है। तो इनको क्या बोला हमने, इनको बोला प्राथमिक वृद्धि बोला इसको हमने, ठीक है। ये सब क्या कहलाया, प्राथमिक वृद्धि कहलाया, प्राथमिक वृद्धि। ये सब वही लिख रही हूं मैं जो मैंने अभी आपको पीछे दो पेजेस पे समझाया है, ठीक है। पीछे दो पेजेस पे जो समझाया है वो यही लिख रही हूं मैं ताकि समझ में आ जाए। हम्म ठीक है। अब यहाँ क्या होता है, जो अधिकांश क्या होते हैं, द्विबीज पत्री होते हैं, जो अधिकांश द्विबीजपत्री होते हैं, अधिकांश द्विबीजपत्री जो होते हैं इनमें क्या होता है, प्राथमिक वृद्धि, इनमें प्राथमिक वृद्धि के अतिरिक्त के अतिरिक्त उनकी मोटाई भी बढ़ती है। प्राथमिक वृद्धि तो होती है, ठीक है, प्राथमिक वृद्धि तो हुई यहाँ पर, उसके साथ साथ क्या हुआ, हम्म मोटाई, मोटाई भी बढ़ती है। क्या हो रहा है आज, मोटाई के साथ साथ मोटाई भी क्या है, बढ़ती है, ठीक है। अब ये जो यहाँ पर प्राथमिक वृद्धि तो हुई है, इस प्राथमिक वृद्धि के साथ क्या है, मोटाई भी बढ़ रही है। तो यहाँ पर ये जो मोटाई बढ़ रही है इसको क्या बोला हमने, द्वितीयक वृद्धि बोला, सेकेंडरी ग्रोथ, द्वितीयक वृद्धि यानी कि सेकेंडरी ग्रोथ का भी यहाँ पर काम हो रहा है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या, यहाँ पर एक बीजपत्री मूल की अगर हम बात करते हैं, ठीक है, एक बीजपत्री मूल तथा जो तना है उसमें ये नहीं होता है। ये किसमें नहीं होता है, ये एक बीज पत्री मूल तथा तने में नहीं होती है, नहीं होती है। क्या नहीं होती है ये, ठीक है, द्वितीयक वृद्धि की बात कर रहे हैं कि ये एक बीजपत्री मूल तथा तने में नहीं होती है, ठीक है, ये इसमें नहीं होती है, ठीक, ये सिर्फ द्विबीजपत्री में होती है, द्विबीजपत्री में होती है। इस चीज का खासकर आपको यहाँ पर ख्याल रखना है। अब अगर हम जिम्नोस्पर्म की बात करते हैं एग्जाम्पल को समझाने के लिए, तो भाई जिम्नोस्पर्म का जो तना और मूल होता है, अगर हम किसकी, जिम्नोस्पर्म की बात करते हैं, जिम्नोस्पर्म की बात कर रहे हैं, तो इसका क्या, इसका तना तथा जो मूल है उसमें क्या है, द्वितीयक वृद्धि होती है, ठीक है, इन दोनों में होती है ये, ठीक है, जिम्नोस्पर्म के तना और मूल दोनों में क्या होती है, द्वितीयक वृद्धि होती है। समझ गए? इतनी बात सबको समझ में आ गई तो फटाफट से थम्स अप दिखा दो, ये बतियाओ मत इतना, दिखा दो थम्स अप भाई, हम्म, जल्दी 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 जल्दी। मेरे को समझ में नहीं आता, मतलब आप लोग कितनी बातें करते हो यार, कितनी बातें हैं, थोड़ा सा पढ़ने आते हो तो पढ़ाई पे ध्यान दे लिया करो। हम्म, अगर मैं कल के कमेंट्स की बात करती हूँ तो हाँ, मुझे कुछ बच्चे दिखाई दिए जिन्होंने बोला कि हाँ मैम आप सही बोल रहे हो, सही बोल रहे हो, लेकिन वाकई सारे के सारे क्या है, चैटिंग में लगे लगे, उन्हें कोई मतलब ही नहीं है कि क्लास में क्या चल रहा है। हाँ मैं भी आती हूँ, मैं भी देखती रहती हूँ कि हाँ क्या बातें कर रहे हो, क्या बातें कर रहे हो, क्या बातें कर रहे हो। चलो आगे बढ़ते हैं, ठीक है। चलो ये तो हमारे इसके बारे में हो गया है, ठीक है। अब अगर मैं कहूँ कि जो ऊतक द्वितीयक वृद्धि में भाग लेते हैं, ठीक है, जो ऊतक द्वितीयक वृद्धि में भाग लेते हैं उन्हें क्या बोलते हैं, कहाँ लिखें, कहाँ लिखें, कहाँ लिखें, चलो यहाँ लिख देते हैं, ठीक है, भाग लेते हैं, लेते हैं। कौन? जो ऊतक, ताकि आपको समझ में आ जाए द्वितीयक वृद्धि में क्या करते हैं, भाग लेते हैं, वो कौन कौन से हैं। देखो दूसरे कलर से लिख देती हूँ, है ना। पार्श्वीय मेरिस्टेम, पार्श्वीय, पार्श्व, पार्श्वीय मेरिस्टेम, ठीक है, पार्श्वीय मेरिस्टेम हो गया है, संवहन कैम्बियम हो गया है, संवहन कैम्बियम, है ना, संवहन कैम्बियम हो गया है। फिर क्या है, कॉर्क कैम्बियम आ गया है, कॉर्क कैम्बियम, ठीक है। तो ये सारी की सारी चीजें किसमें आ गई हैं कि भाई ये हैं वन टू और थ्री, ये तीनों के तीनों किसमें भाग लेते हैं, ये तीनों के तीनों तक द्वितीयक वृद्धि में भाग लेते हैं। चलो एक काम करते हैं, ये समझने से पहले थोड़ा सा समझते हैं कैम्बियम के बारे में, ठीक है। हमारे पास यहाँ कैम्बियम आ गया है, ठीक है। कैम्बियम किसमें मिलता है हमको, कैम्बियम हमको मिलता है भाई, हमने बात करी थी जड़ में भी होता है और तने में भी होता है, ठीक है, दोनों चीजें में होता है, ठीक है, ठीक है जी, मान लेते हैं जड़ में भी है और तने में भी है, ठीक, चलो ओके। अब यहाँ पर ये कैम्बियम क्या काम करता है, यहाँ पर ये क्या काम करता है, हम्म, ये कैम्बियम यहाँ पे क्या काम करता है, द्वितीयक वृद्धि का काम करता है। हमने ऑलरेडी बात करी थी कि ये भी क्या काम करता है, द्वितीयक वृद्धि का करता है काम, यानी कि क्या काम कर रहा है, मोटाई बढ़ा रहा है, ठीक है, मोटाई बढ़ा रहा है इसका मतलब। अब अगर मैं बोलूं ये जो कैम्बियम है इसकी कंडीशन के हिसाब से, यानी कि अगर मैं इसकी स्थिति के हिसाब से बात करती हूँ कि किसी पादप में ये इसकी कंडीशन क्या है, कौन सी स्थिति पे ये मौजूद है, कौन सी जगह मौजूद है, तो ये दो प्रकार का होगा, ठीक है। कौन सा होगा दो प्रकार, चलो देख लेते हैं। ये जो कैम्बियम है ये दो प्रकार का होगा, ठीक है, किसके हिसाब से, स्थिति के हिसाब से या स्थिति के अनुसार। कैसा कि भाई कौन सी स्थिति, जड़ और तने की बात हो रही है, कौन सी स्थिति, जड़ और तने की बात हो रही है, इनके हिसाब से कि इनकी स्थिति क्या है, तो ये दो प्रकार का है, ठीक। कौन से दो प्रकार हैं देख लो, कौन से दो प्रकार हैं भाई, संवहन कैम्बियम, संवहन कैम्बियम, कैम्बियम, ठीक है, संवहन कैम्बियम जिसको हम क्या बोलते हैं, वेस्कुलर कैम्बियम बोलते हैं इसको। क्या बोला हमने इसको, वेस्कुलर कैम्बियम। दूसरा क्या है हमारे पास, कॉर्क, ठीक है, कॉर्क कैम्बियम, दूसरा क्या है? कॉर्क कैम्बियम, ठीक है। अब अगर चलो जगह है, मुझे लगा कि पेज बढ़ाना पड़ेगा। अब अगर मैं इस वेस्कुलर कैम्बियम के बारे में बात करती हूँ तो ये हमें कहाँ मिलता है? जड़ और तने में मिलता है। किसमें मिला ये हमको? जड़ और तने में मिलता है ये हमको, ठीक है। कहाँ मिलता है? जड़ और तने में। फिर अगर मैं कॉर्क कैम्बियम की बात करती हूँ तो भाई ये भी हमको जड़ और तने में मिलता है, दोनों ही चीजें, ठीक है। दोनों ही चीजें किसमें मिल रहा है हमको? जड़ और तने में मिल रहा है। थोड़ा सा समझ लेते हैं। चलो अब जब कैम्बियम में हम जड़ और तने की बात कर रहे हैं तो चलो थोड़ा सा डायग्राम बनाते हैं और समझते हैं इसको कि भाई संवहन ऊतक तंत्र जो होता है उसमें हमें पता है संवहन कैम्बियम होता है। हम्म, इस तरीके से ये रहा। इसमें क्या होता है? जाइलम और फ्लोएम होता है इसमें, ठीक है। संवहन ऊतक तंत्र में क्या है भाई? संवहन कैम्बियम पाया जाता है, ठीक। यहाँ क्या है? जाइलम। यहाँ क्या है? रुको, यहाँ पे क्या है आपका? फ्लोएम। यहाँ क्या है? जाइलम, ठीक है। अब द्वितीयक द्विबीजपत्री की यहाँ पे जब बात हो रही है तो यहाँ पर कैम्बियम तो द्विबीजपत्री में होता है ना, एक बीज में तो नहीं होता। तो इसका मतलब यहाँ पर कैम्बियम बीच में आ गया है, लो जी ऐसे करके, ठीक है, कैम्बियम आ गया है। तो ये जो कैम्बियम है ये क्या है? संवहन कैम्बियम कहलाएगा। ये ये क्या है? संवहन कैम्बियम, संवहन कैम्बियम, ठीक है, ओके। चलो ठीक है जी, ये समझ गए हम। लेकिन अगर हम किसकी बात करते हैं अब? कॉर्क कैम्बियम की बात करते हैं। तो देखो कॉर्क कैम्बियम कैसे समझोगे कि हमको मालूम है कि एक ये क्या है, बाह्य त्वचीय है ना, बाह्य त्वचीय, ठीक है, ये बाह्य त्वचीय है ऊतक तंत्र। इसके अंदर क्या है? इसके अंदर ये पैरेन्काइमा की सेल्स हो गई, ये लो पैरेन्काइमा की हो गई है, ये पैरेन्काइमा हो गया है। ये क्या है आपका? एक परतीय, क्या है एक परतीय? बाह्य, बाह्य त्वचीय ऊतक तंत्र, ठीक है। इसके बाद आपके पास क्या आ जाएगा यहाँ पे? लो जी, ये आपका क्या आ गया? कॉलन काइमा आ गया है। यहाँ पर क्या आ गया आपका? तीसरी लेयर जो आ गई, स्क्लेरेन्काइमा आ गई, ठीक है। तो इस तरीके से चारों परत एक एक करके ऐसे होती है। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर ये जो तीनों मिलके बना रही है ना, ये तीनों, ये तीनों मिलके जो बना रही है, इसको हम क्या बोलते हैं, क्या बोलते हैं इसको, जल्दी बताओ। कॉर्टेक्स, हमने क्या बोला? कॉर्टेक्स बोला। और यहाँ पर अगर कहीं बीच में, यहाँ पर इस तरीके से क्या है, कैम्बियम मौजूद है कहीं भी, अगर बीच में कहीं भी मौजूद है ना इस तरीके से, इस कॉर्टेक्स में इस तरीके से कैम्बियम मौजूद है, तो ये क्या कहलाएगा आपका? ये कहलाएगा भाई कॉर्क कैम्बियम, कॉर्क कैम्बियम। क्या कहलाया ये? कॉर्क कैम्बियम कहलाया। ठीक है, क्लियर इतनी बात? बताओ जल्दी से, सबको समझ में आ गई है कि यहाँ पर ये संवहन कैम्बियम और कॉर्क कैम्बियम क्यों है? क्योंकि भाई कॉर्टेक्स के अंदर ये जो कैम्बियम पाया जा रहा है वो क्या कहलाएगा? कॉर्क कैम्बियम कहलाएगा। इस चीज को ध्यान में रखना है, बातों में ही वक्त जाया नहीं करना है। बार बार बोलती हूँ, एग्जाम्स आने वाले हैं, सिलेबस पूरा कर लो, ठीक है, बाकी आपकी मर्जी है। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब आता है संवहनी कैम्बियम। ठीक है, संवहनी कैम्बियम के बारे में जब हम बात करते हैं तो संवहनी कैम्बियम के बारे में क्या बात करेंगे? किसको मालूम है कि संवहनी कैम्बियम क्या है, क्या चीज चल रही है, क्या कहानी चल रही है, क्या स्टोरी चल रही है, किसी को मतलब ही नहीं है <laughs> है ना, सब बातों में मगन है। चलो, तो कैम्बियम, अगर हम संवहन कैम्बियम के बारे में बात कर रहे हैं तो भाई हमें पता होना चाहिए ये कहाँ होते हैं। जो जड़ होती है, जो तना होता है, किसमें? जो जड़ है, ठीक है, जड़ व तना जो है, ठीक है, इसके किसमें होता है? संवहन, संवहन बंडल के मध्य में, ठीक है। वहां क्या करता है ये? वहां पर द्वितीयक वृद्धि करता है। यहां पर क्या करता है ये? द्वितीयक वृद्धि करता है ये, ठीक है। यहाँ पर क्योंकि हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं, ये जो संवहन क्या है, ये संवहन कैम्बियम जो है, जो कैम्बियम है, ये भी क्या करता है, ये वृद्धि का काम करता है, यानी ये मोटाई बढ़ाने में मदद करता है एक पेड़ की। हम्म, चलो आगे बढ़ते हैं। तो हमने क्या बात करी थी, अगर मैं आपको एग्जाम्पल बना के समझाऊं, ठीक है, एक संवहन का, संवहन, हाँ आजा लो, ये इस तरीके से होता है, ठीक है। इसके अंदर हमने क्या बोला, इसके अंदर जाइलम फ्लोएम मौजूद है, ठीक है, इस तरीके से ये रहे जाइलम फ्लोएम, ठीक है। इसके अंदर क्या बोला हमने, इसके अंदर कैम्बियम है, ठीक है, क्योंकि हम द्विबीजपत्रियों की बात कर रहे हैं। इसके अंदर क्या है, जाइलम फ्लोएम मौजूद है, ठीक है, इसके अंदर क्या है, जाइलम फ्लोएम मौजूद है। चलो ठीक है, हम वो भी मान लेते हैं। अब यहाँ पे क्या होता है कि जाइलम कहाँ है, अंदर की तरफ है। हाँ पहले ये देख लो, ये रहे जाइलम, ये रहे phloem, xylem phloem, xylem phloem, ठीक है। लो जाइलम फ्लोएम, जाइलम फ्लोएम हो गए। अब यहाँ अगर मैं इस एक को बाहर लेकर आती हूँ, ठीक है, इस एक को बाहर लेकर आती हूँ जाइलम फ्लोएम को, तो ये कुछ इस तरीके से होगा, देखो ऐसे होगा। हम्म, और हमने क्या बोला है कि जाइलम फ्लोएम कैसा है कि ये रहा आपका फ्लोएम, ये रहा जाइलम, मतलब ये जाइलम का है अंदर की तरफ और फ्लोएम का है बाहर की तरफ, ठीक है। इन दोनों के बीच में क्या है, इस तरीके से ये इन दोनों के बीच में क्या है, ये कैम्बियम, ठीक है, ये रहा आपका कैम्बियम, ठीक, ये रहा कैम्बियम। अब भाई ये जो कैम्बियम है ये क्या करेगा, अंदर ही अंदर वृद्धि करता है, ग्रोथ करता है, ठीक। ये जो कैम्बियम है अंदर ही अंदर यहाँ भी वृद्धि करेगा, इस तरीके से ये अपने आप को बढ़ा लेगा, वृद्धि कर ली इसने, और यहाँ भी वृद्धि करेगा, दोनों तरफ वृद्धि करेगा। अब यहाँ क्या है, यहाँ फ्लोएम है, यहाँ जाइलम है। अब यहाँ फ्लोएम की तरफ जो वृद्धि हुई वो क्या कहलाएगी, यहाँ फ्लोएम की तरफ जो वृद्धि होगी वो कहलाएगी द्वितीयक, द्वितीयक फ्लोएम कहलाएगा ये, ठीक है, यहाँ जो वृद्धि होगी, ठीक है। और जो यहाँ वृद्धि होगी वो क्या कहलाएगी, द्वितीयक, द्वितीयक क्या, जाइलम, ठीक है, द्वितीयक जाइलम कहलाएगी यहाँ पर, ठीक। तो अब यहाँ पे क्या होता है भाई, यहाँ पर सबसे पहले, यहाँ पर सबसे पहले क्या बनता है, फ्लोएम बनता है, ठीक। सबसे पहले क्या बना, फ्लोएम बना, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो पहला फ्लोएम बनेगा ये क्या कहलाएगा, पहला फ्लोएम क्या कहलाएगा, प्राथमिक फ्लोएम कहलाएगा ये, ठीक है। पहला जो बनेगा वो प्राथमिक फ्लोएम कहलाएगा, और जो पहला जाइलम बनेगा वो क्या कहलाएगा, प्राथमिक जाइलम कहलाएगा, ठीक है। ये हमने क्या देखा है, इसका अनुप्रस्थ काट है ये, ये क्या है, अनुप्रस्थ काट देख रहे हैं हम, ठीक है। इस अनुप्रस्थ काट में इस तरीके से चीजें मौजूद होती हैं। हम एक को बाहर लेकर आ गए जाइलम फ्लोएम को, तो यहाँ पर जो पहला फ्लोएम बना वो प्राथमिक फ्लोएम, और जो पहला जाइलम बना वो प्राथमिक जाइलम बना, ठीक है। लेकिन वृद्धि यहाँ जो कैम्बियम ये है, ये जो ऊपर वृद्धि करेगा वो द्वितीयक फ्लोएम कहलाएगी, जो नीचे वृद्धि करेगा वो द्वितीयक जाइलम कहलाएगी, ठीक है। चलो अब यहाँ पर क्या है, जब बात हम कैम्बियम की कर रहे हैं, ठीक है, हमारा जो कैम्बियम है, कौन सा कलर उठाएं, डार्क ग्रीन उठाते हैं। तो कैम्बियम क्या है, हमने बोला कैम्बियम क्या करता है, द्वितीयक वृद्धि करता है। कैम्बियम क्या करता है, द्वितीयक वृद्धि का काम करता है। लेकिन सवाल आता है भाई कैसे, ठीक है, सवाल आता है कैसे, तो यहाँ पर जवाब ये है कि यहाँ जो विभाजन हो रहा है, इस विभाजन से जो क्षेत्र बन रहा है, ठीक है, इस विभाजन से जो क्षेत्र बन रहा है, चाहे वो द्वितीयक फ्लोएम हो, ठीक है, जो बाहर की तरफ जा रहा है, और चाहे द्वितीयक जाइलम हो जो अंदर की तरफ आ रहा है, ठीक है, जो अंदर मतलब इस तरफ, ये अंदर है ना जाइलम, फ्लोएम बाहर है, तो भाई फ्लोएम क्या है, ये जो वृद्धि कर रहा है बाहर की तरफ क्षेत्र बढ़ा रहा है, और जो द्वितीयक जाइलम है ये अंदर की तरफ क्षेत्र बढ़ा रहा है, है ना। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, जब ये बाहर की तरफ क्षेत्र बढ़ा रहा है, ये अंदर की तरफ क्षेत्र बढ़ा रहा है, तो यहाँ पर क्या हो रहा है भाई, यहाँ पर ये कोशिकाएं धीरे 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 यहाँ तक पहुंच जाएंगी, और ये जो फ्लोएम है वो और आगे पहुंचेगा। ये कोशिकाएं धीरे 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 यहाँ तक पहुंचेंगी, ये जाइलम और इस तरफ पहुंचेगा, यानी कि इसकी क्या है, मोटाई बढ़ रही है। ये फ्लोएम और आगे पहुंच जाएगा एक टाइम के बाद यहाँ तक, जाइलम यहाँ तक। तो देखो अगर ये यहाँ से यहाँ पहुंचा है, इस, ये यहाँ से यहाँ पहुंचा है, इसका मतलब इनमें मोटाई की वृद्धि हुई है, मोटाई बढ़ी है इनमें, है ना। इतनी चीज सबको क्लियर हो गई है ना, सबको क्लियर हो गई कि संवहनी कैम्बियम में क्या हो रहा है, क्या काम हो रहा है और द्वितीयक वृद्धि कैसे हो रही है। हम्म, चलो आगे बढ़ जाते हैं। ओके, तो हम अगर यहाँ पे क्या बोला हमने भाई, हमने बोला मेरिस्टेमी सतह जो संवहन ऊतक, हमने बोला मेरिस्टेमी सतह, ठीक है, जो संवहन ऊतक कौन कौन से, जाइलम और फ्लोएम को काटती है, को काटती है, ठीक है, उसे संवहन कैम्बियम कहते हैं, ठीक है, उसे क्या कहते हैं, सतह को संवहन कैम्बियम कहते हैं, संवहन कैम्बियम, ठीक है। कैसे कि भाई देखो संवहन कैम्बियम यानी कि वो मेरिस्टेमी सतह जो फ्लोएम और जाइलम को एक दूसरे से अलग कर रही है, काट रही है। कैसे काट रही है, ये देखो, ये रहा, ठीक है, ये रहा आपका फ्लोएम, ये रहा जाइलम, ये क्या है, सतह जो काट रही है, यानी कि कैम्बियम, ठीक है, ये क्या है, कैम्बियम है ये, ठीक है। इतनी बात क्लियर सबको? हम्म, चलो अब जो शैशव तने होते हैं यानी कि जो बच्चे होते हैं, ठीक है, जो नए नए बने होते हैं, उन्हें क्या बोलेंगे हम, शैशव बोलेंगे। जो शैशव क्या है, तने में होते हैं, यह जाइलम और फ्लोएम, ठीक है, वह बीच एकल सतह, एकल सतह के रूप में खंडों में होती है, के रूप में खंडों में होती है, खंडों में होती है, ठीक है। बाद में एक संपूर्ण छल्ले का रूप ले लेती है। बाद में ये क्या करेगी, एक संपूर्ण छल्ले का रूप, ठीक है, बाद में एक संपूर्ण छल्ले का रूप ये ले लेती है, ठीक है, यानी कि ये छल्ला बनाती है, ठीक है। तो दो चीजें यहाँ पर आपको बहुत अच्छे से याद रखनी है, ओके। चलो आगे बढ़ते हैं, है ना, और बात करते हैं भाई कि ठीक है, हमने यहाँ छल्ले का रूप ले लेती है, हमने ये बात कर ली। अब देखते हैं कैम्बियम छल्ले का बनना कि भाई बनेगा कैसे। तो हम यहाँ बोलेंगे जो द्विबीजपत्री होते हैं, जो द्विबीजपत्री क्या होते हैं, तने में, तने में प्राथमिक जाइलम व फ्लोएम के बीच में स्थित जो कैम्बियम है, के बीच स्थित कैम्बियम अंतः पुलीय कैम्बियम है, कैम्बियम, ठीक है, है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे अगर मध्यांश की बात करते हैं, हम्म, यहाँ पर अगर मध्यांश की बात करते हैं यानी कि बीच में, तो मध्यांश किरणों की कोशिकाएं, मध्यांश किरणों की कोशिकाएं, चलो अच्छा छोड़ो, ये छोड़ो, इस लाइन को छोड़ो, इस लाइन को रहने दो, ठीक है। इसके बदले यहाँ पर ये आप समझो कि यहाँ पर जो क्या है, यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज है कि जो मेरिस्टी, मेरिस, मेरिस्टेमी, जो ये जो मेरिस्टेमी यानी कि क्या विभज्य हैं, वो क्या करती हैं, एक अंतरापूलीय बनाती हैं, अंतरापूलीय को बनाती हैं या बनाता है, ठीक है। इस प्रकार कैम्बियम में, इस प्रकार क्या होता है, कैम्बियम में, कैम्बियम में एक अखंड छल्ला बन जाता है। अब ये जो मैं यहाँ लिख रही हूँ ना, चलो इसको थोड़ा सा समझा देती हूँ, ठीक है, इसको थोड़ा सा समझा देती हूँ। हम्म, कैसे समझाती हूँ, चलो एक डायग्राम से समझाते हैं। चलो यहाँ पर ये जो कैम्बियम छल्ले का बनना है ना, तो यहाँ पर क्या है, ये दो तरह का होता है, हमने बात करी अभी, ठीक है। पहला क्या है आपका अंतः पुलीय छल्ला, ठीक है, अंतःपुलीय छल्ला पहला हो गया है। दूसरा क्या है? अंतरापुलीय छल्ला। देखो दोनों चीजों में कोई ज्यादा डिफरेंस नहीं है, एक है अंतःपुलीय, एक है अंतरापुलीय, दोनों चीजों में ज्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक। तो यहाँ पर जब हम बात किसकी कर रहे हैं, अंतःपुलीय की कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या होता है, वृद्धि होती है। जब और ज्यादा वृद्धि होती है, बहुत ज्यादा वृद्धि होती है, जब वृद्धि होती है यहाँ पर, ठीक है, वृद्धि होती है, ठीक है, जब यहाँ बहुत ज्यादा, ठीक है, बहुत ज्यादा, एक होता है वृद्धि होना, एक होता है बहुत ज्यादा। जब यहाँ पे वृद्धि हो रही है, हो रही हो रही है, और उसके बाद जब और ज्यादा वृद्धि हो रही है, तो ये जो अंतःपुलीय छल्ला होता है ये किसमें बदल जाता है, ये बदल जाता है इसमें, ठीक है, अंतरापुलीय छल्ला में बदल जाता है, ठीक है ना। यहाँ पे क्रिया क्या है भाई कि जो कैम्बियम छल्ला है यहाँ पर सक्रिय हो जाता है। यहाँ पे लिख देती हूँ कि जो कैम्बियम छल्ला है, जो कैम्बियम छल्ला है वो क्या हो गया है, सक्रिय हो जाता है, सक्रिय हो जाता है, और बाहर तथा भीतर दोनों की ओर क्या करता है, नई कोशिकाएं बनाता है। सक्रिय होकर क्या करेगा, सक्रिय होकर बाहर भी बनाएगा कोशिका और अंदर भी बनाएगा, दोनों तरफ क्या कर रहा है, कोशिका बना रहा है, ये कोशिका बनाता है, ठीक है। जो कहाँ बढ़ती है, जो पित्त की ओर बढ़ती हैं, जो कहाँ, ये जो कहाँ बढ़ रही है, पित्त की ओर बढ़ती है, ठीक है। ये परिपक्व होने पर क्या करते हैं, जब ये परिपक्व हो जाते हैं तो द्वितीयक जाइलम बनाती हैं, ठीक है। क्या करती है, परिपक्व, क्या कर रही है ये, परिपक्व होने पर क्या करती है ये, द्वितीयक, द्वितीयक क्या बना रही है, जाइलम बना रही है, ठीक है। और जो बाहर की ओर जाती हैं, ठीक है, जो ये तो अंदर वाला हो गया, ठीक है, और जो बाहर की ओर जाती हैं, हम बाहर की बात करते हैं, वो बनाती हैं द्वितीयक, क्या बना रही हैं, फ्लोएम, ठीक है। तो अंदर की ओर जो परिपक्व यानी मैच्योर होने पे बनाया द्वितीयक जाइलम, और बाहर की ओर क्या बनाया, द्वितीयक फ्लोएम बनाया, ठीक है। तो ये सब संवहनिक छल्ले की बात चल रही है अभी। अब जो कैम्बियम जो प्राय अंदर की ओर होता है, ठीक है, वो अधिक सक्रिय होता है। ये जो अंदर वाला है ये क्या है, अधिक सक्रिय होता है, ये अधिक सक्रिय होता है, ठीक है, जबकि जो बाहर वाला होता है वो इतना नहीं होता है, ठीक है, ज्यादा नहीं होता है, ये ज्यादा नहीं होता है, सक्रिय ज्यादा नहीं होता है ये, ठीक है। तो इसके रिजल्ट से क्या हो रहा है, इसके रिजल्ट की वजह से कि भाई ये बाहर वाला ज्यादा सक्रिय हो रहा है और अंदर वाला आ, नहीं, अंदर वाला जो है ज्यादा सक्रिय हो रहा है और जो बाहर वाला है वो कम सक्रिय हो रहा है। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है, तो इसके परिणाम स्वरूप, तो इसके परिणाम स्वरूप जो द्वितीयक जाइलम है, यानी कि ये जो द्वितीयक जाइलम है इसके परिणाम स्वरूप ये ज्यादा बढ़ जाता है, ये ज्यादा बनता है, ठीक है, क्योंकि ये ज्यादा बढ़ रहा है और ये कम बनता है, ठीक है, ये कम बनता है। अब जो क्या है, अब जो यहाँ पर द्वितीयक फ्लोएम है, ठीक है, द्वितीयक फ्लोएम ये रहा, द्वितीयक फ्लोएम शीघ्र ही एक सघन पिंड में क्या होता है, यहाँ पर बदल जाता है। फिर जो प्राथमिक और द्वितीयक फ्लोएम है, ठीक है, जो प्राथमिक और द्वितीयक फ्लोएम है वो धीरे धीरे क्या होते हैं, नीचे दब जाते हैं, क्योंकि जो द्वितीयक जाइलम ये जो क्या हो गया, बड़ा रूप ले लेता है, इसी वजह से इसको ये दबा देता है, ठीक है, ये इसकी कैम्बियम छल्ले की क्रिया है। हम्म तो जो पादप होते हैं ना, अगर हम पादप के बारे में बात करते हैं तो हमने कहा था पादप में जो कैम्बियम होता है, है ना, पादप में क्या होता है, कैम्बियम होता है, और ये क्या है, दो तरह का होता है, एक तो संवहन हो गया, है ना, संवहन कैम्बियम हो गया है एक तो, और दूसरा कौन सा हो गया है, कॉर्क हो गया है। तो लास्ट क्लास में क्या है भाई, लास्ट क्लास में हमने संवहन के बारे में बात करी थी, यानी कि वेस्कुलर कैम्बियम के बारे में बात करी थी, ठीक है। और हमने कहा था कि जो संवहन बंडल के बीच में ये होता है इस तरीके से कि जाइलम यहाँ है, फ्लोएम यहाँ है, तो इसके बीच में जो ये हिस्सा पाया जाता है ये क्या है, ये अपना कैम्बियम हो गया, ठीक है। ये बातें करी थी। आज हम बात करेंगे कॉर्क के बारे में, ठीक है। आज हम कॉर्क के बारे में करेंगे बात, जो कहाँ पाया जाता है, कॉर्टेक्स में पाया जाता है। ये भी मैंने लास्ट क्लास में आप सबको बताया था कि कॉर्क कहाँ पाया जाता है, कॉर्टेक्स में पाया जाता है, ठीक है। चलो फिर भाई आगे चलते हैं। अब जानने वाली चीज ये है कि भैया वलय क्या होती है, है ना, वलय के बारे में हम बात करेंगे। तो वलय को आप क्या बोलोगे भाई, वलय को हम कहते हैं रिंग, ठीक है। वलय का मतलब हो गया है रिंग। रिंग क्या कि अगर मैं किसी, ये कोई पेड़ है, ठीक है, ये क्या है, कोई पेड़ है, तो ये जो पेड़ है अगर इसको मैं यहाँ से काट देती हूँ, ठीक, तो ये हमको यहाँ से कैसा दिखाई देगा, कुछ इस तरीके से, इसका नीचे का हिस्सा कुछ इस तरीके से होगा, है ना। तो यहाँ जो ये रिंग्स बन रही हैं, ठीक है, ये रिंग क्या कहलाएंगी, वलय कहलाएंगी। क्या कहलाई ये, वलय, ठीक है, यानी कि रिंग, ठीक है। कहाँ बनते हैं ये, पेड़ में बनते हैं। और इनका काम क्या होता है, ये जो वलय होते हैं ये किसी भी जो वृक्ष होता है ना, वृक्ष की आयु बताते हैं, वृक्ष की आयु, अरे क्या हो गया भाई, बताते हैं, ठीक है, किसी भी वृक्ष की आयु बताते हैं ये जो वलय होते हैं। ठीक, अब ये जो वलय है ये क्या होते हैं भाई, चल के देखते हैं कि भाई कैसे हैं। हम्म तो पहला हमारे पास आता है वार्षिक बल, वार्षिक वलय, है ना। पहला आता है वार्षिक वलय, यानी कि एनुअल रिंग जिनको हम बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? एनुअल रिंग। ठीक है, हमने क्या बोला इसको? एनुअल रिंग बोला। हमने जब बात करी है कि वलय कहाँ बनते हैं, वलय कहाँ बनते हैं? ये पेड़ में बनते हैं, पेड़ में बनते हैं। ठीक है, क्या करते हैं ये? ये वृक्ष की आयु बताते हैं। जो वृक्ष होता है वृक्ष की आयु बताते हैं। ठीक, अब किसी भी वृक्ष में, अगर मैं इस वृक्ष की बात कर रही हूं तो जो किसी भी किसी भी वृक्ष में क्या होता है, ये एक साल में, किसी भी वृक्ष में ये एक साल में, एक साल में दो बार बनते हैं, दो बार बनते हैं। ठीक है, एक साल में ये दो बार बनते हैं। क्लियर? अब भाई यहाँ पर हम क्या देखते हैं कि जो वार्षिक वलय होता है ये दो वलय से मिलकर बनता है। हम्म ये जो वार्षिक वलय है ये किससे मिल रहा है? दो वलय से, दो वलय से मिलकर बनता है। ठीक है, दो वलय से मिलकर बनता है, जिससे हमें किसी भी वृक्ष वृक्ष की आयु का पता चलता है। तो चलो फटाफट से देख लेते हैं कि दो कौन से हैं भाई। एक तो अपना बसंत आ जाएगा, है ना, बसंत, और दूसरा शरद। ठीक है, अपना क्या आ गया? शरद वलय, ठीक, और दूसरा क्या है? बसंत वलय। ठीक है, तो दो तरीके के हो गए। अब जो बसंत है इसको हम क्या बोलते हैं? बसंत हमें स्प्रिंग पता है कि बसंत क्या होता है भाई, स्प्रिंग होता है, यानी कि स्प्रिंग रिंग की यहाँ पे बात हो रही है। और शरद क्या होता है, यानी कि ठंडी, यानी कि ऑटम, ऑटम रिंग की यहाँ पर बात हो रही है। करेक्ट, इतनी चीजें क्लियर है ना कि भाई बसंत का मतलब तो हमको मालूम है कि भाई स्प्रिंग होता है, और शरद को हम क्या बोलते हैं? ऑटम बोलते हैं। शरद नाम भी होता है किसी लड़के का, बसंत भी लड़के का नाम होता है, है ना। तो चलो हम फिलहाल यहाँ पर हम स्प्रिंग और ऑटम के बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है। और हमारी क्लास में ना तो कोई शरद है ना कोई बसंत है, कोई नहीं है ना, है तो फिर अपना थम्स अप करके दिखाओ कि हाँ मैं हूँ, दिखाओ फटाफट से। चलो आगे बढ़ जाते हैं। हम्म तो अगर मैं बात बसंत की करती हूँ ना, तो ये बसंत क्या होते हैं, बहुत ज्यादा सक्रिय होते हैं, यानी कि एक्टिव होते हैं। ये बहुत ज्यादा क्या होते हैं, सक्रिय होते हैं, ठीक है, सक्रिय होते हैं।
फिर ये अगर शरद की बात करो तो ये क्या होता है, ये कम सक्रिय होते हैं, कम सक्रिय होते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये सीन चलता है। फिर फिर किस क्या बात करनी है यहाँ पर कि भाई यहाँ पर क्या होता है, वाहिनियों का निर्माण बनता है। यहाँ पर क्या हो रहा है, वाहिनियों का निर्माण हो रहा है, वाहिनियों का, हम्म सॉरी <laughs> क्या बोल रही हूँ, वही वाहिनिकाओं का, वाहिनिकाओं, वाहिनिकाओं का निर्माण होता है यहाँ पर, ठीक है। बिल्कुल यहाँ पे भी यही काम होता है, यहाँ पे भी होता है, वाहिनिकाओं का निर्माण, ठीक है। अब ये कब बनता है, ये ये बसंत ऋतु में बनता है, ठीक है। कब बनता है ये, बसंत ऋतु में बनता है। अब यहाँ क्या बोला हमने कि भाई क्या होता है, यहाँ पे वाहिनिकाओं का निर्माण होता है, ठीक है। और अगर घनत्व की बात करते हैं, घनत्व की यानी कि डेंसिटी के बारे में यहाँ पे हम बात कर रहे हैं, तो घनत्व यहाँ पर क्या है, कम होता है, ठीक है। यहाँ पर क्या है, कम होता है। फिर अगर यहाँ पे बात करते हैं हम घनत्व की, यहाँ पे बात करते हैं तो घनत्व यहाँ पर ज्यादा होता है। क्या है, यहाँ पर घनत्व ज्यादा होता है, घनत्व यहाँ पर अधिक होता है या ज्यादा होता है, कुछ भी बोल दो, ठीक है, अधिक बोल दो या ज्यादा बोल दो, ठीक है। चलो अब अगर यहाँ पर हम आयतन की बात करते हैं तो यहाँ पर घनत्व कम है तो इसका मतलब इसका जो आयतन है वो क्या होगा, आयतन, घनत्व कम है तो आयतन क्या होगा, ज्यादा होगा, ठीक। फिर अगर मैं यहाँ पे बात करती हूँ इसका घनत्व कम है, ठीक है, तो इसका आयतन, इसका घनत्व ज्यादा है तो इसका आयतन कितना है, कम होगा, ठीक है। बिल्कुल एक दूसरे के ये अपोजिट है, ठीक है। और इसका आयतन अगर कम है, घनत्व ज्यादा है, तो इस वजह से क्या होगा, यहाँ पर शरद ऋतु में जो यहाँ पर क्या होगा, जो वलय का रंग होगा ना वो यहाँ पर क्या होगा, गहरा होगा, क्योंकि यहाँ पर आयतन कम है और घनत्व ज्यादा है, ठीक है। और घनत्व यानी कि डेंसिटी जहां ज्यादा होती है वो अपने आप को अलग ही तरीके से दिखाती है, ठीक। चलो इसको कैसे समझे, चलो मैं एक बार समझाती हूँ। हम्म चलो इसको ये समझा देते हैं। ये देखो यहाँ पे क्या है, यहाँ पर एक फोटो नजर आ रही है आपको, हम्म ये देखो कुछ इस तरीके से ये दिखाई दे रहे हैं आपको, है ना, ये दिखाई दे रहे हैं। तो एक क्या है, एक तो ये डार्क लाइन आपको इस तरीके से ये नजर आ रही है, डार्क लाइंस नजर आ रही हैं, है ना। और उसके बीच में क्या है, ये हल्की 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 लाइनें भी नजर आ रही हैं, आ रही है नजर? हाँ, तो देखो यहाँ, यहाँ पर क्या है कि भाई ये जो डार्क कलर की लाइन है, ठीक है, ये जो डार्क कलर की लाइन है ये वाली, ठीक है, ये क्या है डार्क कलर वाली, ये शरद वलय है, ठीक है, क्या है, शरद वलय। और ये जो बीच में स्पेस दिख रहा है ना, ये क्या है, बसंत वलय, ठीक है। और ये दोनों मिलके क्या काम करते हैं, ये दोनों मिलके आयु का पता लगाते हैं, आयु बताते हैं किसी भी वृक्ष की, ठीक है। ये दोनों मिलके क्या करते हैं, वृक्ष की आयु बताने का काम करते हैं, ठीक है। क्लियर यहाँ तक है ना? चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, तो भाई हम ये कह सकते हैं कि जो बसंत है, वसंत वलय, ठीक है, ये जो वसंत वलय है इसका क्या है, रंग हल्का होता है, ठीक है, हल्का है, ठीक है। और ये जो शरद है इसका क्या है, इसका रंग ये गहरे रंग का है, गहरे रंग का है, है ना। अब अगर मैं इसके घनत्व की बात करती हूँ तो इसका घनत्व क्या है, कम है, है ना, इसका घनत्व क्या है, कम है, ठीक। और अगर मैं इसके घनत्व की बात करती हूँ तो इसका घनत्व क्या है, ज्यादा है या अधिक है, ठीक है। तो यहाँ पर ये दोनों चीजें क्लियर आपको, हम्म, ठीक है ना। अगर मैं इसको बना के दिखाना चाहूं तो कैसे बनाऊंगी आपको, ये देखो कि ये बीच में क्या है, इस तरीके से बीच में हो गया, ये लाइंस हो गई, ये इस तरीके से ये क्या है, ये लाइंस है। इसको सोलर सिस्टम मत समझ लेना, ठीक है। ये लाइंस हो गई हैं। अब ये लाइंस हो गई हैं तो ये जो बाहर वाला हो गया एक हिस्सा, ये सबसे बाहर वाली लेयर हो गई है, ठीक है। ये क्या लेयर है, ये पेड़ की छाल हो गई है, ठीक। इसके अंदर ये लाइन है, ये लाइन है, ये लाइन है, ये लाइन है, ये लाइन है। तो ये जो डार्क कलर की लाइन है सारी, ये जो सारी येलो वाली लाइन है, ये कौन सी लाइन है, ये है आपकी शरद वलय, ठीक है। और इसके बीच में यहाँ पे ये जो हिस्सा है, ये वाला जो हिस्सा कहलाएगा, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा, ये वाला हिस्सा और ये वाला हिस्सा, ये वाला कौन सा हिस्सा कहलाएगा आपका, बसंत वलय, ठीक है। ये वाला कौन सा हिस्सा है, बसंत वलय, ठीक है। इतनी चीजें क्लियर आपको, है ना? बताओ जल्दी, क्लियर इतनी चीजें? बोलना मत कि बिल्कुल भी नहीं हुई है, मार लगेगी वरना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। हम्म, यहाँ पे देखो, यहाँ देखो, हाँ, यहाँ पे ये जो लाइट वाला हिस्सा है, ये क्या कहलाया अपना, स्प्रिंग। स्प्रिंग क्या होता है, बसंत, ठीक है। और देखो ये जो डार्क कलर की लाइंस दिख रही हैं, ये जो डार्क कलर की लाइंस हैं, ये डार्क कलर की लाइन क्या है, देखो ऑटम, यानी कि क्या है ये आपका शरद, ठीक है, यानी कि शरद। यहां तक क्लियर? चलो भाई, उम्मीद करती हूँ कि यहाँ पे इसको देख के समझ में आ गया होगा। हाँ, आगे बढ़ते हैं। चलो अब हमारे पास आता है भाई, एक आता है हमारे पास अंतः काष्ठ और सरदारू, ठीक है, ये ये चीज आती है। चलो तो यहां पर मैं समझाती हूँ एक डायग्राम की मदद से। लो, एक ये डायग्राम हो गया आपका। हाँ, इस तरीके से क्या है, ये किसी पेड़ का तना है, उसको काटा है हमने, ठीक है, काटा है इस तरीके से, ठीक, काटा है। ज्यादा ही अच्छा बन गया ना ये, बोलोगे मैम ये तो टेढ़ा मेढ़ा बन गया है सारा। लो ऐसे बना देती हूँ, ये लो, वो ना टेढ़ा हो ही जा रहा है बनाते बनाते इस तरीके से, ठीक है, ये इस तरीके से होता है। तो मैंने क्या बोला, एक तो ये वाला हिस्सा होगा, ठीक है, और दूसरा इसके बीच में जो ये जो खाली जगह है ये वाला हिस्सा होगा, है ना, यहाँ पे ऐसा है। तो मैंने क्या बताया था कि जो खाली वाला स्थान है वो क्या है, बसंत है। क्या है वो, बसंत है, ठीक है, और दो बाहर वाला है वो क्या है, शरद है। ये दो तरीके से बताया था। अब यहाँ क्या होता है, किसी किसी तने में क्या होता है, बीच में गहरा रंग होता है, बीच में यहाँ पर अगर मैं इसको ले लूं तो इस तरीके से यहाँ पर ये गहरा रंग हो गया है, ठीक है, और इसके बाहर की ये जो जगह है यहाँ पर हल्का रंग होता है। तो ये जो गहरा रंग हो गया है ना, ये जो गहरा हो गया है पार्ट पूरा यहाँ से यहाँ तक का जो गहरा पार्ट है, ये क्या है, अंतःकाष्ठ कहलाएगा, ठीक है, ये क्या है, अंतः काष्ठ, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, हार्टवुड, हार्टवुड कहते हैं इसको, ठीक है, क्लियर इतना है ना। चलो थोड़ा सा इसको समझ लेते हैं। हम्म, अंतःकाष्ठ और सरदारू भी बोल सकते हैं या रसदारू बोल सकते हैं। चलो अंतः काष्ठ, ठीक है, पहला ये हो गया। दूसरा क्या है, सरदारू, सरदारू बोलो या रस दारू बोलो, ठीक है, एक ही चीज है। अब ये जो अंतःकाष्ठ होता है इसको हम हार्टवुड कहते हैं, ठीक है, इसलिए इसको हम रेड कलर से लिखते हैं, हार्टवुड, ठीक है ना। अब ये जो सरदारू है या रसदारू है, दारू है, इसको क्या बोलते हैं, सैप, सैपवुड, ठीक है, इंग्लिश में। अब मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ आपको कि जो अंतःकाष्ठ होता है इसका रंग गहरा होता है, ठीक है, तो यहाँ पर जो रंग है वो क्या है, गहरा है, ठीक है, रंग की बात कर रहे हैं तो, ठीक है। अब मैं सरदारू की बात करती हूँ तो यहाँ पे हल्के रंग, यहाँ पे क्या दिखता है, हल्का रंग दिखता है, हल्का रंग, हल्का रंग दिखता है, ठीक है। चलो अब गहरा रंग क्यों है यहाँ पर, सवाल उठता है कि यहाँ पर ये जो गहरा रंग है ये क्यों है, है ना। चलो ये भी क्लियर करते हैं। तो गहरा रंग क्यों है यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर क्या है, बहुत सारे, यहाँ पर क्या है, बहुत सारे पदार्थों से मिलके बना हुआ होता है ये, बहुत सारे पदार्थों से मिलकर बना हुआ होता है ये, ठीक है। अब अगर मैं पदार्थों की बात करूंगी तो कौन-कौन से पदार्थ हो जाएंगे, तो इसमें आपका क्या आ जाएगा भाई, आ, इसमें आपके कौन-कौन से आएंगे, इसमें आपका आ जाएगा, दूसरे रंग से लिख देते हैं ताकि वो आराम से दिखता रहे आपको, ठीक है ना। लीसा आ गया, गोंद आ गया, ठीक है, रेनिन आ गया, लीसा हो गया, गोंद हो गया, ठीक है, रेनिन हो गया, या खुशबूदार पदार्थ भी होते हैं, एक्सेट्रा एक्सेट्रा, जो मैं अभी आपको आगे चल के बताऊंगी, ठीक। फिर अगर मैं यहाँ पे बात करती हूँ तो यहाँ पे क्या है, ये यहाँ पर ये क्या है, यहाँ पर ये पैरेन्काइमा से बनी होती है, ठीक है। जब पैरेन्काइमा से बनी है तो इसका मतलब ये जीवित है, ये जिंदा है, क्योंकि ये हमने पूरे चैप्टर में हमने यही बात करी है कि भाई इसका मतलब कि ये क्या है, जीवित कोशिका है। इसका मतलब ये क्या है, जीवित कोशिका है, ठीक है। चलो अब मैं अगर किसकी बात करती हूँ, फिर से यहाँ पर आती हूँ और यहाँ पर जो पदार्थ है उसकी बात करती हूँ। तो ये जो पदार्थ है वो क्या काम करते हैं, कीटों से बचाने का काम करते हैं, मतलब कीटों से रक्षा करते हैं यहाँ पर, ठीक है, कीटों से रक्षा कर ली। फिर अगर मैं यहाँ कोशिका की बात करती हूँ, ठीक है, तो यहाँ पर जो है कोशिका की अगर बात हो रही है, हम्म, यहाँ पर अगर कोशिका की बात करते हैं तो कोशिका में क्या है, कोशिका में यहाँ पे क्या है, लिग्निन, ठीक है, लिग्निन होता है, ठीक है। इसका मतलब ये क्या है, मृत कोशिका है, इसका मतलब ये मृत कोशिका है। और इसकी कोशिका में क्या, सुबेरिन मौजूद है, सुबेरिन, सुबेरिन मिलता है इसकी कोशिका में, जो क्या करता है, पानी का जो नुकसान होने वाला होता है उसको रोकने में मदद करता है। फिर यहाँ पे बात करते हैं अगर हम, तो ये केवल क्या काम करते हैं, ये केवल और केवल स्थानांतरण करते हैं, स्थानांतरण का काम करते हैं, ठीक है, मतलब संवहन किसका? जल और खनिज पदार्थ का, जल और खनिज पदार्थ का, ठीक है। तो यहाँ पर ये काम हो रहा है, ठीक है। तो ये चीजें जो यहाँ पर हम लोगों ने अभी सीखी हैं, चलो थोड़ा सा इसको वर्ड टू वर्ड देख लेते हैं कि बुक में क्या लिखा है। वैसे तो अगर इसको आप यहाँ पे सीख जाओगे ना, इसको अच्छे से यहीं पढ़ लोगे तो आपको कुछ और सीखने की जरूरत ही नहीं है, यहीं पे याद हो जाएगी। हम्म हम्म यहाँ पे देखो, यहाँ पे मैंने क्या बोला कि अंदर एक डार्क सा पार्ट आ जाता है और बाहर लाइट पार्ट आ जाता है, यही बताया मैंने अभी आपको, है ना। तो ये जो डार्क वाला पार्ट है, ये डार्क वाला पार्ट क्या कहलाएगा आपका? अंतः काष्ठ कहलाएगा ये, ठीक है। क्या कहलाया? अंतः काष्ठ। और ये जो हल्का वाला पार्ट है वो क्या है? सरदारू बोल दो चाहे इसको, या रसदारू, ठीक है, दोनों चीजें क्लियर इतना है ना। हम्म चलो अब थोड़ा सा लाइन से समझ लेते हैं कि क्या है भाई। तो ये जो है यहाँ पर हम ये बोल सकते हैं कि <clears throat> एक जो पेड़ होता है, ठीक है, कहाँ ये है, इसमें वलय के अलावा क्या अंतःकाष्ठ भी पाया जाता है, ठीक है, और सरदारू भी पाया जाता है। तो वलय के अलावा ये दोनों चीजें भी यहाँ पे मौजूद होती हैं, ठीक है। अब देखो बुक क्या बोल रही है, तो बुक बोल रही है भाई जो लंबी आयु वाले होते हैं, लंबी आयु वाले क्या, जो लंबी आयु वाले वृक्षों में क्या होता है, लंबी आयु वाले वृक्षों में क्या होता है, द्वितीयक जाइलम होता है, है ना, द्वितीयक जाइलम, जाइलम का अधिकांश, द्वितीयक जाइलम का अधिकांश भाग विशेषतः, विशेषतः क्या होता है, हम्म विशेषतः क्या होता है, तनों का केंद्रीय भाग, ठीक है, तनों का केंद्रीय भाग अथवा क्या सबसे भीतरी भाग, है ना, भीतरी भाग काले भूरा रंग का हो जाता है। कैसा हो जाता है? काले भूरे रंग का हो जाता है, ठीक है ना। और इसे हम क्या बोलते हैं, ये जो काले भूरे रंग का यहाँ पे हुआ है, काले और भूरे रंग का हुआ है, इसको हमने क्या बोला, अंतःकाष्ठ बोला, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं हम, इसको बोला हमने अंतःकाष्ठ, या फिर क्या बोलते हैं इसको, आ, कठोर दारू, ठीक है, अंतःकाष्ठ या फिर कठोर दारू, ठीक है। अब ये जो अंतःकाष्ठ होता है, अब ये जो अंतःकाष्ठ होता है, इसमें क्या होता है, कार्बनिक, इसमें क्या होता है भाई, बहुत से कार्बनिक, कार्बनिक यौगिक होते हैं, ठीक है, कार्बनिक यौगिक होते हैं। अब कौन से कार्बनिक यौगिक होते हैं, तो भाई चलो देख लेते हैं कौन कौन से होते हैं। हम्म तो जैसे कि क्या हो गया, टेनिन हो गया है, है ना, टेनिन हो गया है, ठीक है, तेल हो गया है, ठीक, गोंद हो गया है, और, और क्या हो गया जो मैंने बताया था ना, खुशबू, खुशबूदार पदार्थ हो गए, खुशबूदार पदार्थ हो गए, और, और कुछ जरूरी तेल और भी हो गए। आह, यहाँ पे एक चीज गलत हो गई, मैंने कहाँ गया, टेनिन है ये, रेनिन लिख दिया था। <laughs> ठीक है, चलो हाँ, तो क्या होगा यहाँ पे, टेनिन है, तेल है, गोंद है, खुशबूदार पदार्थ एक्सेट्रा एक्सेट्रा यहाँ पर होते हैं। अब यहाँ पर क्या होता है, ये जो पदार्थ है ना, ये जो क्या है, ये पदार्थ जितने भी हैं, ये क्या करते हैं, अंतःकाष्ठ को क्या करते हैं, ये सारे के सारे पदार्थ मिलकर जो अंतःकोष्ठ होता है, है ना, अंतःकोष्ठ को क्या करता है, कठोर बनाता है, कठोर बनाता है, ठीक है। और क्या करता है, चिरस्थायी करता है। इसके साथ साथ क्या करता है, चिर स्थायी बनाते हैं, चिरस्थायी बनाते हैं, ठीक है। और क्या करता है, जो लकड़ी होते हैं, जो लकड़ी होती है, इसके साथ साथ लकड़ी जो है उसको किससे बचाते हैं, सूक्ष्म जीवों से, सूक्ष्म जीवों से लकड़ी को सूक्ष्म जीवों से बचाते हैं, ठीक है। लकड़ी को क्या करते हैं, सूक्ष्म जीवों से बचाते हैं, ठीक है। चलो इतना हमने समझ लिया है ना, यहाँ तक क्लियर हो गया है सबको। हम्म, चलो इसके आगे बढ़ते हैं। तो अभी हमने अंतःकाष्ठ के बारे में पढ़ा है, अब थोड़ा सा कुछ और भी देखते हैं। क्या देखते हैं कि भाई कौन से क्षेत्र के बारे में हम बात कर रहे हैं। हम्म, कौन से क्षेत्र के बारे में हम बात करेंगे अब बताओ जल्दी से, किसको मालूम है?
बोलो बोलो, किसको मालूम है हम किसके बारे में बात करने जा रहे हैं? भाई सिंपल सी बात है, अभी हमने अंतः कोष्ठ के बारे में बात करी है, तो अब किसके बारे में बात करेंगे? सरदारू के बारे में बात करेंगे। तो अगर सरदारू के बारे में हम बात कर रहे हैं, सरदारू के बारे में अगर हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ क्या होता है, यहाँ पर इस क्षेत्र में मृत तत्व पाए जाते हैं। यहाँ पर मृत तत्व तत्व होते हैं, ठीक है। क्या है यहाँ पर? मृत तत्व होते हैं, ठीक। जिनकी जो भित्ति होती है, जिनकी भित्ति जो होती है क्या होती है? लिग्निनी होती है, लिग्निनी होती है। अच्छा, ये तो अभी हम उसी के बारे में बात करें, अंतःकाष्ठ के बारे में। हाँ, ये अंतःकाष्ठ के बारे में ही बात कर रहे हैं हम, ठीक है। इसके बाद वाला आएगा अंतःकाष्ठ के बारे में कि यहाँ पर मृत तत्व होते हैं, ठीक है, जिनकी भित्ति किससे बनी हुई है भाई? लिग्निन से, लिग्निन से, है ना, लिग्निन से बनी हुई होती है, ठीक। इसीलिए इसको क्या कहते हैं, इसको हृदय दारू भी कहते हैं, हृदय दारू भी कहते हैं, ठीक है। ये क्या करता है, ये पानी का संवहन नहीं करता है, ठीक है, केवल तने को यांत्रिक सहारा देता है, ठीक। क्या करता है भाई, ये तने को यांत्रिक सहारा देने का काम करता है। क्लियर इतना है ना? चलो ओके। अब यहाँ पर एक और चीज आती है कि भाई जो द्वितीयक जाइलम है, द्वितीयक जाइलम, ठीक है, कि क्या है, परिधि, द्वितीयक जाइलम की जो परिधि क्षेत्र है, ठीक है, वहां क्या है, उसको क्या बोलते हैं, सरदारू बोलते हैं। इसको क्या बोलते हैं, सरदारू। यहां पर आएगा देखो, ठीक है, इसको हमने बोला सरदारू, ठीक है। अब हमने क्या बोला है, जो सरदारू होती है ये हल्के रंग का होता है, क्योंकि गहरे रंग का क्या है, अंतःकोष्ठ है, ठीक। तो ये सरदारू कैसी है, हल्के रंग की, हल्के रंग की होती है, की होती है, ठीक है। और ये क्या है, हमने क्या बात करी, ये सजीव, ठीक है, जिसमें क्या होता है, सजीव पैरेन्काइमा होते हैं, ये हमने बात करी थी, जिसमें क्या है, सजीव पैरेन्काइमा होते हैं। यहाँ पर, यहाँ सजीव पैरेन्काइमा होते हैं, ठीक है, क्योंकि हमने बात करी थी कि क्या है ये, हम्म, यहाँ पर पैरेन्काइमा का मतलब है, इसका मतलब यहाँ जीवित कोशिकाएं हैं, तो सजीव ही तो होगी ना ये, हम्म, तो सजीव कोशिकाएं हैं। अब यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पर मूल से, यहाँ पे लिख देते हैं, चलो इससे नीचे लिख देते हैं, चलो यहाँ पर मूल से पानी तथा खनिज लवण, खनिज लवण को पत्तियों तक, पत्तियों तक ले जाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर ये काम होता है, ठीक है, कि मूल से पानी को कहा, खनिज लवण, पानी तथा खनिज, खनिज लवण को पत्तियों तक ले जाया जाता है। चलो यहाँ तक क्लियर है ना। चलो अब हमारे पास आता है कॉर्क कैम्बियम, ठीक है। फाइनली हम उस टॉपिक पे आ गए हैं, ठीक है, कॉर्क कैम्बियम के ऊपर। तो अगर हम कॉर्क कैम्बियम की बात करते हैं तो भाई जैसे जैसे जो तने की परिधि में वृद्धि होती है, ठीक है, जैसे जैसे तने की परिधि में वृद्धि होती है, वृद्धि होती है, वृद्धि होती है, जैसे जैसे तने की परिधि में वृद्धि होती है वैसे वैसे क्या होगा, हम्म, जैसे जैसे तने की परिधि में वृद्धि होती है वैसे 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 जो बाहरी वलकुट होता है, बाहरी वलकुट, ठीक है, जो बाहरी वलकुट है और क्या है दूसरा, और बाह्य त्वचा, बाह्य त्वचा की जो सतह है, जो सतह है वो क्या होती है, टूट जाती है या टूटती हैं, ठीक है। और क्या करती है इसके साथ साथ उन्हें, उन्हें फिर उन्हें नई संरक्षी कोशिकाओं, कोशिका सतह की आवश्यकता होती है, है ना। टूटेंगी तो नई सतह की आवश्यकता है भाई, आवश्यकता होती है। इसीलिए वो क्या करती हैं, दूसरी मेरिस्टेमी ऊतक को तैयार करती हैं, ठीक है। जब उन्हें आवश्यकता है भाई, आवश्यक कहते हैं ना, आवश्यकता ही क्या है, आविष्कार की क्या है, जननी होती है। तो इनको भी जरूरत थी, तो इन्होंने क्या किया, इसी वजह से जो क्या है दूसरी, दूसरी मेरिस्टेमी ऊतक दूसरे, सॉरी, दूसरे, दूसरे मेरिस्टेमिक ऊतक तैयार करते हैं, ठीक है। तो ये जो दूसरे मेरिस्टेमिक ऊतक तैयार होते हैं इन्हीं को हम क्या बोलते हैं, कॉर्क कैम्बियम बोलते हैं। ये जो तैयार हुए हैं इन्हीं को हमने क्या बोला, कॉर्क कैम्बियम बोला, ठीक है, इन्हीं को हमने कॉर्क कैम्बियम बोला। क्लियर यहाँ तक है ना? बिल्कुल। अब ये कॉर्क कैम्बियम हमको मिलता कहाँ है? हमने बताया था ये कॉर्क कैम्बियम हमको कहाँ मिलता है, ये कॉर्टेक्स वाले भाग में मिलता है, ठीक है। कहाँ मिलता है ये? कॉर्टेक्स वाले भाग में। ये यहाँ क्या करता है, ये यहाँ पर क्या करता है, यहाँ पर द्वितीयक वृद्धि करता है। हमने ऑलरेडी बात करी हुई है। यहाँ पर ये क्या करता है, द्वितीयक वृद्धि करता है, वृद्धि करता है, ठीक है, द्वितीयक वृद्धि करता है। और इसके साथ साथ क्या करता है, जो द्वितीयक बाह्य त्वचा होता है उसका निर्माण करता है। वन तो ये हो गया, टू क्या है, जो द्वितीयक, द्वितीयक बाह्य त्वचा का निर्माण करता है, ठीक है, दो चीजें यहाँ पर करता है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर द्वितीयक बाह्य त्वचा का भी निर्माण कर रहा है, फिर द्वितीयक वल्कुट का भी निर्माण करेगा, द्वितीयक वल्कुट का निर्माण भी करेगा, ठीक है। कितने बच्चों को समझ में आ गई ये सारी चीजें? हम्म, बिल्कुल भी डाउट मत रखना, बोलना मत कि नहीं समझ में आया, मार लगेगी वरना, ठीक है। चलो फिर आगे बढ़ते हैं। हम्म हम्म आगे बढ़ जाते हैं। चलो अब क्या है यहाँ पर, हम्म अब अगर इस कॉर्क कैम्बियम की बात हम कर रहे हैं तो ये जो कॉर्क कैम्बियम होती है ना, ये जो कॉर्क कैम्बियम होती है, आ जाओ आजा आजा आजा, आ गया पेन, ठीक है। तो ये जो कॉर्क कैम्बियम होती है ये कुछ सतही इसकी मोटी होती है, है ना, जो कुछ सतह है वो कैसी है, मोटी होती है, मोटी होती है, ठीक है। कुछ सतह कैसी है इसकी, मोटी है और संकरी पतली भित्ति वाली, ठीक है, और संकरी पतली भित्ति वाली क्या है, और संकरी पतली भित्ति वाली क्या होती है, आयतकार कोशिकाओं से बनी हुई होती है, ठीक है, आयतकार कोशिकाओं से बनी हुई होती है।
कोशिकाओं से बनी हुई होती हैं, ठीक है ना। चलो, तो कॉर्क कैम्बियम के बारे में एक लाइन तो यहाँ पर ये जुड़ गई। फिर है भाई कि क्या है वो, दूसरे कलर से लिख दे, हम्म, कि भाई जो कोशिकाओं से बनी हुई होती है वो कौन सी है, कागजन, ठीक है। कहाँ लिखे, कौन सी है ये, कागजन। अगर हम कागजन की बात करते हैं तो ये कागजन जो होता है यहाँ पर क्या होता है, ये दोनों ओर कोशिकाओं को बनाता है। जो कागजन है ये क्या करता है, ये दोनों ओर, दोनों ओर कोशिकाओं को बनाता है, कोशिकाओं को बनाता है, ठीक है। चलो इतना क्लियर है। अब बाहर की ओर जो कोशिकाएं होती हैं ना, अगर हम क्या बोले कि बाहर की ओर की कोशिकाएं, जो बाहर की ओर की कोशिकाओं की अगर हम बात करते हैं, बाहर की ओर की कोशिकाएं, कोशिकाएं कोशिकाएं कॉर्क अथवा काग में बट जाती हैं। जो बाहर की कोशिकाएं होती हैं वो किसमें बट जाती हैं, कॉर्क अथवा दूसरा क्या बताया, कौन से बट जाती हैं, कॉर्क अथवा काग में बट जाती हैं, ठीक है, काग में बट जाती हैं, बट जाती हैं, ठीक है। सारी लाइनें, सारी की सारी लाइनें आपकी टेक्स्ट बुक में बहुत ही प्यारे तरीके से लिखी हुई दी हुई है, ठीक है, तो कंफ्यूजन मत रखना, ठीक है। और अंदर की ओर जो कोशिकाएं होती हैं वो क्या करती हैं, ये तो यहाँ बढ़ गई, ठीक है, और जो यहाँ तो बाहर की बात हो रही है, अब जो अंदर की ओर कोशिकाएं हैं, अंदर की ओर की जो कोशिकाएं हैं वहां पे क्या होता है बताओ। जो अंदर की ओर की कोशिकाएं हैं तो यहाँ पे क्या सीन चल रहा है भाई, हम्म, वो द्वितीयक वल्कुट और काग स्तर में विभेदित हो जाती हैं। ये किसमें विभेदित होती हैं, ये विभेदित होती हैं किसमें, द्वितीयक वल्कुट, ठीक है, द्वितीयक वल्कुट में विभेदित हो रही है। और दूसरा क्या है, हाँ दूसरा आपका क्या है भाई, काग, दूसरा क्या है, काग अस्तर, ठीक है, क्या है दूसरा, काग अस्तर, काग अस्तर में विभेदित हो जाती है, ठीक, ओके जी, ठीक है, ये भी समझ ली हमने, ठीक है ना। इसके बाद क्या आता है, कॉर्क में क्या होता है, कॉर्क में पानी प्रवेश नहीं कर पाता है। अगर हम कॉर्क की बात करते हैं, अगले पे देख लेते हैं, अगर हम कॉर्क की बात कर रहे हैं तो कॉर्क में क्या होता है, जो पानी होता है वो प्रवेश नहीं कर पाता है। ठीक है, इस चीज को याद रख लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है कि कॉर्क में पानी प्रवेश नहीं कर सकता है क्योंकि इसकी कोशिका भित्ति पर क्या होता है, क्योंकि बताओ जल्दी से, क्योंकि कोशिका भित्ति पे इसकी जो कोशिका भित्ति है, इसकी जो कोशिका भित्ति है उसके ऊपर क्या होता है, सुबेरिन। क्या है, सुबेरिन होता है। ठीक है, इसी वजह से सुबेरिन जो है वो क्या करेगा कि यहाँ पर पानी अंदर नहीं जा पाएगा सुबेरिन की वजह से। ठीक है, जो द्वितीयक वल्कुट की कोशिकाएं हैं, हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं कि वो पैरेन्काइमा होती हैं, पैरेन्काइमिक। जो द्वितीयक क्या, जो क्या बताया मैंने अभी, जो द्वितीयक वल्कुट की कोशिकाएं होती हैं, वल्कुट की कोशिका होती है, क्या होती है वो, वो क्या है, पैरेन्काइमी है। वो क्या है, पैरेन्काइमी। ठीक है, पैरेन्काइमी होती है। हम्म, तो अब मुझे उम्मीद है कि क्या यहां तक आप सभी को क्लियर हो गया होगा, है ना, अच्छे तरीके से, बहुत ही प्यारे तरीके से, सिंपल तरीके से लिख लिख के समझाने की कोशिश करी है। उम्मीद करती हूँ कि समझ में भी आया होगा यहाँ तक। और इसी के साथ ही क्या है, हमने ये चैप्टर यहाँ पर इस लेक्चर में खत्म भी कर दिया है, है ना। तो क्या करना है आपको, इस चैप्टर का रिवीजन करना है। हम्म, क्या करना है, रिवीजन करना है इस चैप्टर का अच्छे तरीके से। ठीक है, तो चलो फिर आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नए चैप्टर में, अपनी अगली क्लास में। तो जब तक क्या करना है आपको, इसको रिवाइज करते रहो, इसको अच्छे से पढ़ो, समझो, जो चीज़ नहीं समझ में आती है कमेंट सेक्शन में डाउट में छोड़ दो, ठीक है। पर आप लोग कोई डाउट ही नहीं पूछते हो, इतने इंटेलिजेंट बच्चे हो, चलो अच्छा है। चलो फिर चलती हूँ, मिलते हैं एक नए चैप्टर के साथ, ठीक है। तब तक के लिए टाटा।